मैं कभी कभी सोचता हूं कि यह सिगरेट या बीड़ी पीने का क्या परिणाम होगा। क्या यह मेरे स्ट्रोक का कारण बन जाएगा जो मुझे अपने परिवार पर बोझ बना देगा? क्या ये मेरे फेफड़ों के कैंसर का कारण बन जाएगा? क्या ये मुझे मुंह के कैंसर या हृदय रोग या एम्फिसीमा के करीब लाएगा? अगली बार जब आप सिगरेट या बीड़ी पीने की सोचें तो खुद से पूछें, ये सिगरेट या बीड़ी पीने का क्या परिणाम होगा? तंबाकू आज ही छोड़ें। सहायता के लिए एक आठ शून्य शून्य एक एक दो तीन पाँच छह पर कॉल करें या मिस्ड कॉल दें शून्य एक एक दो दो नौ शून्य एक सात शून्य एक पर।
दोस्तों, क्या आपने सुपरस्टार दबंग खान यानी सलमान खान सर की फिल्म सुल्तान मूवी को यूट्यूब पे देखना चाहते हैं तो हमारे इस वीडियो में एंड तक जुड़ल रहें। और दोस्तों, आज की इस वीडियो में बातें करेंगे इस सुल्तान मूवी से जुड़े कुछ ऐसे रोमांटिक फैक्ट जो शायद आप नहीं जानते होंगे। तो दोस्तों, इन सभी चीज़ों को जानने के लिए हमारे इस वीडियो में एंड तक जुड़ल रहें। और दोस्तों, आपसे एक बार रिक्वेस्ट करता हूं कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक और साथ ही साथ बेल आइकन प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें। बात करें दोस्तों फिल्म का सुपरस्टार सुपरस्टार सलमान खान सर की फिल्म सुल्तान मूवी का डायरेक्टर अली अब्बास जफर ने किया था। वैसे ही दोस्तों, फिल्म का प्रोड्यूसर आदित्य चोपड़ा ने किया था और फिल्म में सुपरस्टार सलमान खान, अनुष्का शर्मा, रणदीप हुड्डा जैसे और बड़े स्टार आपको इस फिल्म में देखने को मिलेंगे। और दोस्तों, बात करें इस फिल्म का संगीतकार विशाल शेखर द्वारा दिया गया था, जो संगीत काफ़ी लोकप्रिय रहा था। सुल्तान एक भारतीय हिंदी भाषा का फिल्म है जिसका डायरेक्टर अली अब्बास जफर ने किया था और तथा प्रोड्यूसर आदित्य चोपड़ा ने किया था। इस फिल्म में मुख्य किरदार में सलमान खान और अनुष्का शर्मा है, जबकि सहायक भूमि सहायक भूमिका में रणदीप हुड्डा जैसे और बड़े स्टार भी दिखाई देंगे। फिल्म का संपादक रमेश्वर भगत द्वारा किया गया था और सुल्तान मूवी का और सुल्तान मूवी का यश राज फिल्म द्वारा स्टूडियो द्वारा बनाई गई थी। और दोस्तों, बात करें सुल्तान मूवी को हिंदी भाषा में बनाया गया था और इंडिया में रिलीज किया गया था।
बात करें दोस्तों इस फिल्म की budget in box office collection के बारे में। इस फिल्म को बनाने में बजट 140 करोड़ के आसपास बजट लगी थी और इस फिल्म ने कुल कारोबार यानी वर्ल्ड वाइड कलेक्शन छः सौ तेईस पॉइंट तैंतीस करोड़ का कलेक्शन किया था। ये फिल्म कमाई के मामले में काफ़ी अच्छा प्रदर्शन किया था और ये फिल्म ब्लॉकबस्टर साबित हुई थी। बात करें दोस्तों सुपरस्टार दबंग खान यानी सलमान खान सर की फिल्म की कहानी के थोड़ा सा बारे में। इस फिल्म में सुपरस्टार सलमान खान सुल्तान अली खान का किरदार निभाया है, जबकि अनुष्का शर्मा आरफा अली खान का किरदार निभाया है। वैसे ही रणदीप हुड्डा फतेह सिंह सुल्तान का कोच का किरदार निभाया है। बात करें दोस्तों फिल्म की कहानी के बारे में थोड़ा सा दोस्तों, सुल्तान मूवी का कहानी सुल्तान अली खान सलमान खान एक माध्यम में युवा का पूर्व पहलवान था जो हरियाणा के एक छोटे से शहर में रहता था। आकाश ओबराय अमित साध एक प्रोटेक डाउन एक प्रोटेक डाउन लीग का मालिक रहता है और वह इसे बहुत और इसे बहुत प्रसिद्ध करने के लिए एक भारतीय पहलवान को रखना चाहता है। इसके लिए वह सुल्तान से बात करता है, लेकिन सुल्तान लेकिन सुल्तान साफ-साफ मना कर देता है। आकाश आकाश अब उसके पहलवानी छोड़ने के कारण जानने के लिए उसके दोस्त गोविंद अंत शर्मा से बात करता है। उसके बाद गोविंद उसके बाद गोविंद उसे आठ साल पहले की कहानी बताता है, जब सुल्तान को आरफा अनुष्का शर्मा से प्यार हो जाता है, लेकिन आरफा उसे मना कर देती है और सुल्तान इसके बाद कई महीने तक बहुत मेहनत करता है और पहलवानी के पहलवानी के एक मुकाबले में हिस्सा लेता है और इस मुकाबले को जीतने के बाद जल्द ही आरफा और उसकी शादी हो जाती है और वो राष्ट्रीय स्तर पर राष्ट्रीय स्तर का पहलवान बन जाता है। यह सब यह कुछ समय बाद आरफा माँ बनने वाली होती है तो और पहलवानी छोड़ देती है। जिस दिन उसका बच्चा होने वाला होता है उसी दिन वह और मुकाबले में जीत जाता है और जब वापस आता है तो वो पता चलता है कि उसका बच्चा खून उसका बच्चा खून की कमी से का खून की कमी के कारण से मर गया है और उसका खून वो होता है और जो सुल्तान का भी होता है।
लेकिन उसके नहीं रहने के कारण कोई और खून देने वाला भी नहीं मिलता। इस कारण आरफा उसे ही इस कारण आरफा उसे ही उस बच्चे के मरने का कारण सोचती है। इसके बाद सुल्तान अकेला वहां रक्त बैंक बनाने के लिए पैसा जमा करने लगता है। इस बात का पता चलते ही आकाश सुल्तान को बोलता है कि यदि वह लीग में हिस्सा ले लेता है तो उसके, उसे उसका सपना पूरा करने के लिए पूरे पैसे मिल जाएंगे। सुल्तान मान जाता है और उसके साथ और उसके साथ दिल्ली चले जाता है। लेकिन तब उस तब तक उसका शरीर बेढंगा और मोटा रहता है और इसी कारण वह उसे फतेह सिंह फतेह सिंह Randeep Hooda के पास छोड़ देता है, जहां वह कुछ सप्ताह के लिए अभ्यास करता है और पूरी तरह से पूरी तरह से सहमतन सहमतन होने के बाद पहले ही मुकाबले में सुल्तान जीत जाता है। लेकिन सेमीफाइनल में उसे बहुत बुरी तरह से चोट लग जाती है और वह अस्पताल में भर्ती हो जाता है। डॉक्टर आकाश को कहते हैं कि जब तक वह पूरी तरह से ठीक न हो जाता तो उन्हें लड़ाई नहीं लड़नी चाहिए। इसके बाद आरफा अस्पताल में आ जाती है और उसे इस काम को पूरा करने के लिए बोलती है। सुल्तान दर्द के बाद भी इस प्रतियोगिता को जीत जाता है और सुल्तान और आरफा फिर से एक हो जाते हैं। इसके बाद सुल्तान अपने इनाम के पैसे से एक ब्लड बैंक बनाना, बनाता है और इसे कुछ वर्षों के बाद आरफा एक बच्ची को जन्म देती है। फिल्म का संगीत सुल्तान मूवी के संगीत की रचना विशाल शेखर द्वारा किया गया है और जबकि बोल बोल ईश्वरदी कामिल के है और गाने का एल्बम 31 मई 2016 को प्रदर्शित किया गया था। फिल्म में सुपरस्टार सलमान खान सुपरस्टार सलमान खान ने काफ़ी ज़बरदस्त भूमिका निभाई है और सुपरस्टार सलमान खान अनुष्का शर्मा की जोड़ी ये सुल्तान मूवी में काफ़ी ज़बरदस्त दिख रही थी, जो फैंस ने काफ़ी अच्छा किया था। सुपरस्टार सलमान खान ने अपने आप अभिनय की शुरुआत उन्नीस सौ अट्ठासी में आई फिल्म बीवी हो तो ऐसी से की थी, जहां उन्होंने सहायक कलाकार की भूमिका निभाई थी।
बॉलीवुड फिल्म में उनकी पहली प्रमुख भूमिका सूरज आर बड़जात्या की रोमांस फिल्म मैंने प्यार किया उन्नीस सौ नवासी में थी और यह फिल्म भारत में भारत की सर्वाधिक कमाई करने वाली फिल्मों में से एक बन गई। इस फिल्म के लिए उन्हें फिल्मफेयर का सर्वश्रेष्ठ नए अभिनेता का पुरस्कार मिला। वह फिल्मफेयर सर्वश्रेष्ठ अभिनेता के लिए अभिनेता के लिए नामांकन भी प्राप्त किया था। उन्नीस सौ नब्बे में आई फिल्म खान की केवल एक ही फिल्म रिलीज की गई थी, जिसका नाम था बागी और रिबेल फॉर लव। इसमें दक्षिण भारत की अभिनेत्री नागमा मुख्य भूमिका में थी। यह फिल्म बॉक्स ऑफिस पर सफल रही थी और इसे और इसके बाद वर्ष उन्नीस सौ इक्यानवे में इनके लिए सफल वर्ष साबित हुआ, जब इन्होंने लगातार तीन सफल हिट फिल्मों में मुख्य भूमिका निभाई, जिनमें शामिल है प्रारंभ में ही बॉक्स ऑफिस पर इन फिल्मों का जबरदस्त सफलता के बावजूद उन्नीस सौ बानवे और उन्नीस सौ तिरानवे में रिलीज हुई इनकी तमाम फिल्में सफल रही। उन्नीस सौ छियानवे के बाद दो सफल फिल्मों दी और इनमें से पहली संजय लीला भंसाली की दिशामुक्त शुरुआत और खामोशी द म्यूजिकल थी, जिसे जिसे सह कलाकार के रूप में मनीषा कोइराला, नाना पाटेकर और सीमा विश्वास थी। हालांकि यह फिल्म और यह फिल्म बॉक्स ऑफिस पर सफलता रही और सफलता रही और समीक्षकों द्वारा सराही गई। इनकी अगली सफलता सनी देओल और करिश्मा कपूर के साथ राज कंवर की एक्शन हिट फिल्म जीत से रही थी। उन्नीस सौ संतानवे में इनकी दो फिल्में जुड़वा और औजार रिलीज हुई और पहली वाली फिल्म डेविड धवन के निर्देशक वाली एक हास्य फिल्म थी, जिसमें जन्म के समय बिछुड़ जाने के कारण दोहरी भूमिका निभाई। सूरज आर बड़जात्या के द्वारा निर्देशित दूसरी फिल्म सहयोग करने में रोमांस फिल्म हम आपके हैं कौन में सहायक कलाकार की भूमिका निभाई और सुपरस्टार अभिनेत्री माधुरी दीक्षित के साथ खान ने दो हज़ार खान ने उन्नीस सौ चौदह में चौरानवे में अपनी पहली सफलता का इतिहास पुनः दोहराया। बात करें दोस्तों सुपरस्टार अभिनेत्री अनुष्का शर्मा एक मॉडल और बॉलीवुड फिल्मों की उद्योग बॉलीवुड फिल्मों उद्योग की एक अभिनेत्री है। इन्होंने अपनी अभिनय सफर 2008 में आई प्रसिद्ध हुई फिल्म हिंदी फिल्म रब ने बना दी जोड़ी के साथ शुरुआत की थी, जो कि आदित्य चोपड़ा बनाई गई थी और उसके बाद उन्होंने अपनी सुरती और कक्कड़ द्वारा कक्कड़ द्वारा बनाई गई फ़िल्म बैंड बाजा बारात 2010 के लिए काफ़ी सराहा गया था। दोनों ही फ़िल्म ने इन्हें फिल्मफेयर पुरस्कारों में सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का नामांकन दिलाया और सुपरस्टार अभिनेत्री अनुष्का शर्मा ने 11 दिसंबर 2017 को प्रसिद्ध खिलाड़ी, क्रिकेटर खिलाड़ी विराट कोहली से शादी की थी। वैसे ही दोस्तों बात करें इनकी करियर की शुरुआत, इनकी फिल्मी करियर की शुरुआत अनुष्का शर्मा ने अनुष्का शर्मा ने 2010 में 2010 में अनुष्का शर्मा ने यश राज फिल्म के साथ अपनी तीन फ़िल्मों का सौदा बैंड बाजा बारात के साथ बैंड बाजा बारात के साथ पूजा पूरा किया और जिसे मनीषा शर्मा ने बनाया था। और रणबीर कप रणवीर सिंह इसमें प्रमुख भूमिका में थे और फ़िल्म को अच्छी समीक्षकों मिली और फ़िल्म सफल रही। अनुष्का शर्मा के अभिनय भी अभिनय की भी तारीफ़ हुई थी। यह अक्सर नोट किए गए और ये फ़िल्म अनुष्का के लिए करियर के लिए प्रमुख रही थी, क्योंकि इसने क्योंकि इसने उनके काफ़ी पहचान दिलाई थी। सितंबर 2013 में अनुष्का शर्मा ने एक फ़िल्म शो में रैप पर हिस्सा लिया और दिवंगत फ़िल्म निर्माता यश चोपड़ा की याद और आयोजित किया था। उन्होंने का उन्होंने कोलकाता में आयोजित उन्होंने वाले और 2015 में इंजीनियर प्रीमियर गीत के लीग के लिए उद्घाटन समारोह में भाग लिया था। बात करें दोस्तों सुपरस्टार अभिनेता रणदीप हुड्डा। रणदीप हुड्डा ये एक भारतीय अभिनेता है जो हिंदी फ़िल्मों में नज़र आते हैं। विद्यार्थी जीवन में ही रणदीप हुड्डा ने अभिनय क्षेत्र में कदम रखा और मेलबर्न ऑस्ट्रेलियन में अपनी शिक्षा पूरी करके हुड्डा भारत वापस आ गए। मॉडल तथा रंगमंच अभिनेता तौर पर कार्य करने लगे और हुड्डा ने अपनी बॉलीवुड करियर की शुरुआत 2001 में मीरा नायर की मानसून में अभिनय किया था। फ़िल्म से फ़िल्म से की और हालाँकि फ़िल्म में उनके अपने अच्छे काम के पश्चात भी इन्होंने अगली परियोजना के लिए चार वर्ष तक परीक्षा की और 2005 में रिलीज़ हुई राम गोपाल वर्मा की फ़िल्म डी में अपने किरदार के लिए हुड्डा को आलोचकों की प्रशंसा प्राप्त की।
डी के बाद हुड्डा ने कई सफल परियोजना के कार्य कार्य किया और अगली सफलता इन्होंने मिलन लुथारिया की कई 2010 की film once upon a time a time in Mumbai में से की और जो इनके कैरियर का निर्माण बिंदु रहा और इसके पश्चात से हिसाब साहिब बीबी और गैंगस्टर 2011, जन्नत टू 2012 और रंग रसिया 2014 में भूमिका महत्वपूर्ण भूमिका निभाई और अपनी भूमिकाओं के लिए ये जाने जाते हैं। किरदार निभाया है, जबकि अनुष्का शर्मा आरफा अली खान का किरदार निभाया है। वैसे ही रणदीप हुड्डा फतेह सिंह सुल्तान का कोच का किरदार निभाया है। बात करें दोस्तों फिल्म की कहानी के बारे में थोड़ा सा दोस्तों, सुल्तान मूवी का कहानी सुल्तान अली खान सलमान खान एक माध्यम युवा का पूर्व पहलवान था जो हरियाणा के एक छोटे से शहर में रहता था। आकाश ओबराय अमित साध एक प्रोटेक डाउन एक प्रोटेक डाउन लीग का मालिक रहता है और वह इसे बहुत और इसे बहुत प्रसिद्ध करने के लिए एक भारतीय पहलवान को रखना चाहता है। इसके लिए वह सुल्तान से बात करता है, लेकिन सुल्तान लेकिन सुल्तान साफ साफ मना कर देता है। आकाश आकाश अब उसके पहलवानी छोड़ने के कारण जानने के लिए उसके दोस्त गोविंद अंत शर्मा से बात करता है। उसके बाद गोविंद उसके बाद गोविंद उसे आठ साल पहले की कहानी बताता है जब सुल्तान को आरफा अनुष्का शर्मा से प्यार हो जाता है, लेकिन आरफा उसे मना कर देती है और सुल्तान इसके बाद कई महीने तक बहुत मेहनत करता है और पहलवानी के पहलवानी के एक मुकाबले में हिस्सा लेता है और इस मुकाबले को जीतने के बाद जल्द ही आरफा और उसकी शादी हो जाती है और वो राष्ट्रीय स्तर पर राष्ट्रीय स्तर का पहलवान बन जाता है। यह सब यह कुछ समय बाद आरफा माँ बनने वाली होती है तो और पहलवानी छोड़ देती है। जिस दिन उसका बच्चा होने वाला होता है उसी दिन वह और मुकाबले में जीत जाता है और जब वापस आता है तो वो पता चलता है कि उसका बच्चा खून उसका बच्चा खून की कमी से का खून की कमी के कारण से मर गया है और उसका खून वो होता है और जो सुल्तान का भी होता है।
लेकिन उसके नहीं रहने के कारण कोई और खून देने वाला भी नहीं मिलता। इस कारण आरफा उसे ही इस कारण आरफा उसे ही उस बच्चे के मरने का कारण सोचती है। इसके बाद सुल्तान अकेला वहां रक्त बैंक बनाने के लिए पैसा जमा करने लगता है। इस बात का पता चलते ही आकाश सुल्तान को बोलता है कि यदि वह लीग में हिस्सा ले लेता है तो उसके, उसे उसका सपना पूरा करने के लिए पूरे पैसे मिल जाएंगे। सुल्तान मान जाता है और उसके साथ और उसके साथ दिल्ली चले जाता है। लेकिन तब उस तब तक उसका शरीर बेढंगा और मोटा रहता है और इसी कारण वह उसे फतेह सिंह फतेह सिंह Randeep Hooda के पास छोड़ देता है, जहां वह कुछ सप्ताह के लिए अभ्यास करता है और पूरी तरह से पूरी तरह से सहमतन सहमतन होने के बाद पहले ही मुकाबले में सुल्तान जीत जाता है। लेकिन सेमीफाइनल में उसे बहुत बुरी तरह से चोट लग जाती है और वह अस्पताल में भर्ती हो जाता है। डॉक्टर आकाश को कहते हैं कि जब तक वह पूरी तरह से ठीक न हो जाता तो उन्हें लड़ाई नहीं लड़नी चाहिए। इसके बाद आरफा अस्पताल में आ जाती है और उसे इस काम को पूरा करने के लिए बोलती है। सुल्तान दर्द के बाद भी इस प्रतियोगिता को जीत जाता है और सुल्तान और आरफा फिर से एक हो जाते हैं। इसके बाद सुल्तान अपने इनाम के पैसे से एक ब्लड बैंक बनाना, बनाता है और इसे कुछ वर्षों के बाद आरफा एक बच्ची को जन्म देती है। फिल्म का संगीत सुल्तान मूवी के संगीत की रचना विशाल शेखर द्वारा किया गया है और जबकि बोल बोल ईश्वर दी कामिल के है और गाने का एल्बम 31 मई 2016 को प्रदर्शित किया गया था। फिल्म में सुपरस्टार सलमान खान सुपरस्टार सलमान खान ने काफ़ी ज़बरदस्त भूमिका निभाई है और सुपरस्टार सलमान खान अनुष्का शर्मा की जोड़ी ये सुल्तान मूवी में काफ़ी ज़बरदस्त दिख रही थी, जो फैंस ने काफ़ी अच्छा किया था। सुपरस्टार सलमान खान ने अपने अभिनय की शुरुआत उन्नीस सौ अट्ठासी में आई फिल्म बीवी हो तो ऐसी से की थी, जहां उन्होंने सहायक कलाकार की भूमिका निभाई थी।
बॉलीवुड फिल्म में उनकी पहली प्रमुख भूमिका सूरज आर बड़जात्या की रोमांस फिल्म मैंने प्यार किया उन्नीस सौ नवासी में थी और यह फिल्म भारत में भारत की सर्वाधिक कमाई करने वाली फिल्मों में से एक बन गई। इस फिल्म के लिए उन्हें फिल्मफेयर का सर्वश्रेष्ठ नए अभिनेता का पुरस्कार मिला। वह फिल्मफेयर सर्वश्रेष्ठ अभिनेता के लिए अभिनेता के लिए नामांकन भी प्राप्त किया था। उन्नीस सौ नब्बे में आई फिल्म खान की केवल एक ही फिल्म रिलीज की गई थी, जिसका नाम था बागी और रिबेल फॉर लव। इसमें दक्षिण भारत की अभिनेत्री नागमा मुख्य भूमिका में थी। यह फिल्म बॉक्स ऑफिस पर सफल रही थी और इसे और इसके बाद वर्ष उन्नीस सौ इक्यानवे में इनके लिए सफल वर्ष साबित हुआ, जब इन्होंने लगातार तीन सफल हिट फिल्मों में मुख्य भूमिका निभाई, जिनमें शामिल है प्रारंभ में ही बॉक्स ऑफिस पर इन फिल्मों का जबरदस्त सफलता के बावजूद उन्नीस सौ बानवे और उन्नीस सौ तिरानवे में रिलीज हुई इनकी तमाम फिल्में सफल रही। उन्नीस सौ छियानवे के बाद दो सफल फिल्मों दी और इनमें से पहली संजय लीला भंसाली की दिशामुक्त शुरुआत और खामोशी द म्यूजिकल थी, जिसे जिसे सह कलाकार के रूप में मनीषा कोइराला, नाना पाटेकर और सीमा विश्वास थी। हालांकि यह फिल्म और यह फिल्म बॉक्स ऑफिस पर सफलता रही और सफलता रही और समीक्षकों द्वारा सराही गई। इनकी अगली सफलता सनी देओल और करिश्मा कपूर के साथ राज कंवर की एक्शन हिट फिल्म जीत से रही थी। उन्नीस सौ संतानवे में इनकी दो फिल्में जुड़वा और औजार रिलीज हुई और पहली वाली फिल्म डेविड धवन के निर्देशक वाली एक हास्य फिल्म थी, जिसमें जन्म के समय बिछुड़ जाने के कारण दोहरी भूमिका निभाई। सूरज आर बड़जात्या के द्वारा निर्देशित दूसरी फिल्म सहयोग करने में रोमांस फिल्म हम आपके हैं कौन में सहायक कलाकार की भूमिका निभाई और सुपरस्टार अभिनेत्री माधुरी दीक्षित के साथ खान ने दो हज़ार खान ने उन्नीस सौ चौदह में चौरानवे में अपनी पहली सफलता का इतिहास पुनः दोहराया। बात करें दोस्तों सुपरस्टार अभिनेत्री अनुष्का शर्मा एक मॉडल और बॉलीवुड फिल्मों की उद्योग बॉलीवुड फिल्मों उद्योग की एक अभिनेत्री है।
इन्होंने अपनी अभिनय सफ़र 2008 में आई प्रसिद्ध हुई फ़िल्म हिंदी फ़िल्म रब ने बना दी जोड़ी के साथ शुरुआत की थी, जो कि आदित्य चोपड़ा बनाई गई थी और उसके बाद उन्होंने अपनी सुरती और कक्कड़ द्वारा कक्कड़ द्वारा बनाई गई फ़िल्म बैंड बाजा बारात 2010 के लिए काफ़ी सराहा गया था। दोनों ही फ़िल्म ने इन्हें फिल्मफेयर पुरस्कारों में सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का नामांकन दिलाया और सुपरस्टार अभिनेत्री अनुष्का शर्मा ने 11 दिसंबर 2017 को प्रसिद्ध खिलाड़ी क्रिकेटर खिलाड़ी विराट कोहली से शादी की थी। वैसे ही दोस्तों बात करें इनकी करियर की शुरुआत, इनकी फिल्मी करियर की शुरुआत अनुष्का शर्मा ने अनुष्का शर्मा ने 2010 में 2010 में अनुष्का शर्मा ने यश राज फिल्म के साथ अपनी तीन फ़िल्मों का सौदा बैंड बाजा बारात के साथ बैंड बाजा बारात के साथ पूजा पूरा किया और जिसे मनीषा शर्मा ने बनाया था। और रणबीर कप रणवीर सिंह इसमें प्रमुख भूमिका में थे और फ़िल्म को अच्छी समीक्षाएँ मिली और फ़िल्म सफल रही। अनुष्का शर्मा के अभिनय भी अभिनय की भी तारीफ़ हुई थी। यह अक्सर नोट किए गए और ये फ़िल्म अनुष्का के लिए करियर के लिए प्रमुख रही थी, क्योंकि इसने क्योंकि इसने उनके काफ़ी पहचान दिलाई थी। सितंबर 2013 में अनुष्का शर्मा ने एक फ़िल्म शो में रैप पर हिस्सा लिया और दिवंगत फ़िल्म निर्माता यश चोपड़ा की याद और आयोजित किया था। उन्होंने का उन्होंने कोलकाता में आयोजित उन्होंने वाले और 2015 में इंजीनियर प्रीमियर गीत के लीग के लिए उद्घाटन समारोह में भाग लिया था। बात करें दोस्तों सुपरस्टार अभिनेता रणदीप हुड्डा। रणदीप हुड्डा ये एक भारतीय अभिनेता है जो हिंदी फ़िल्मों में नज़र आते हैं। विद्यार्थी जीवन में ही रणदीप हुड्डा ने अभिनय क्षेत्र में कदम रखा और मेलबर्न ऑस्ट्रेलिया में अपनी शिक्षा पूरी करके हुड्डा भारत वापस आ गए। मॉडल तथा रंगमंच अभिनेता तौर पर कार्य करने लगे और हुड्डा ने अपनी बॉलीवुड करियर की शुरुआत 2001 में मीरा नायर की मानसून में अभिनय किया था। फ़िल्म से फ़िल्म से की और हालाँकि फ़िल्म में उनके अपने अच्छे काम के पश्चात भी इन्होंने अगली परियोजना के लिए चार वर्ष तक परीक्षा की और 2005 में रिलीज़ हुई राम गोपाल वर्मा की फ़िल्म डी में अपने किरदार के लिए हुड्डा को आलोचकों की प्रशंसा प्राप्त की।
डी के बाद हुड्डा ने कई सफल परियोजना के कार्य कार्य किया और अगली सफलता इन्होंने मिलन लुथारिया की कई 2010 की film once upon a time a time in Mumbai में से की और जो इनके कैरियर का निर्माण बिंदु रहा और इसके पश्चात से ही साहिब बीबी और गैंगस्टर 2011, जन्नत टू 2012। खून उसका बच्चा खून की कमी से का खून की कमी के कारण से मर गया है और उसका खून वो होता है और जो सुल्तान का भी होता है, लेकिन उसके नहीं रहने के कारण कोई और खून देने वाला भी नहीं मिलता। इस कारण आरफा उसे ही इस कारण आरफा उसे ही उस बच्चे के मरने का कारण सोचती है। इसके बाद सुल्तान अकेला वहां रक्त बैंक बनाने के लिए पैसा जमा करने लगता है। इस बात का पता चलते ही आकाश सुल्तान को बोलता है कि यदि वह लीग में हिस्सा ले लेता है तो उसके उसे उसका सपना पूरा करने के लिए पूरे पैसे मिल जाएंगे। सुल्तान मान जाता है और उसके साथ और उसके साथ दिल्ली चले जाता है, लेकिन तब उस तब तक उसका शरीर बेढंगा और मोटा रहता है और इसी कारण वह उसे फतेह सिंह फतेह सिंह Randeep Hooda के पास छोड़ देता है, जहां वह कुछ सप्ताह के लिए अभ्यास करता है और पूरी तरह से पूरी तरह से सेहतमंद सेहतमंद होने के बाद पहले ही मुकाबले में सुल्तान जीत जाता है, लेकिन सेमीफाइनल में उसे बहुत बुरी तरह से चोट लग जाती है और वह अस्पताल में भर्ती हो जाता है। डॉक्टर आकाश को कहते हैं कि जब तक वह पूरी तरह से ठीक न हो जाता तो उन्हें लड़ाई नहीं लड़नी चाहिए। इसके बाद आरफा अस्पताल में आ जाती है और उसे इस काम को पूरा करने के लिए बोलती है। सुल्तान दर्द के बाद भी इस प्रतियोगिता को जीत जाता है और सुल्तान और आरफा फिर से एक हो जाते हैं। इसके बाद सुल्तान अपने इनाम के पैसे से एक ब्लड बैंक बनाना बनाता है और इसे कुछ वर्षों के बाद आरफा एक बच्ची को जन्म देती है। फिल्म का संगीत सुल्तान मूवी के संगीत की रचना विशाल शेखर द्वारा किया गया है और जबकि बोल बोल ईश्वर दी कामिल के है और गाने का एल्बम 31 मई 2016 को प्रदर्शित किया गया था।
फिल्म में सुपरस्टार सलमान खान सुपरस्टार सलमान खान ने काफ़ी ज़बरदस्त भूमिका निभाई है और सुपरस्टार सलमान खान अनुष्का शर्मा की जोड़ी ये सुल्तान मूवी में काफ़ी ज़बरदस्त दिख रही थी, जो फैंस ने काफ़ी अच्छा किया था। सुपरस्टार सलमान खान ने अपने अभिनय की शुरुआत उन्नीस सौ अट्ठासी में आई फिल्म बीवी हो तो ऐसी से की थी, जहां उन्होंने सहायक कलाकार की भूमिका निभाई थी। बॉलीवुड फिल्म में उनकी पहली प्रमुख भूमिका सूरज आर बड़जात्या की रोमांस फिल्म मैंने प्यार किया उन्नीस सौ नवासी में थी और यह फिल्म भारत में भारत की सर्वाधिक कमाई करने वाली फिल्मों में से एक बन गई। इस फिल्म के लिए उन्हें फिल्मफेयर का सर्वश्रेष्ठ नए अभिनेता का पुरस्कार मिला। वह फिल्मफेयर सर्वश्रेष्ठ अभिनेता के लिए अभिनेता के लिए नामांकन भी प्राप्त किया था। उन्नीस सौ नब्बे में आई फिल्म खान की केवल एक ही फिल्म रिलीज की गई थी, जिसका नाम था बागी और रिबेल फॉर लव। इसमें दक्षिण भारत की अभिनेत्री नागमा मुख्य भूमिका में थी। यह फिल्म बॉक्स ऑफिस पर सफल रही थी और इसे और इसके बाद वर्ष उन्नीस सौ इक्यानवे में इनके लिए सफल वर्ष साबित हुआ, जब इन्होंने लगातार तीन सफल हिट फिल्मों में मुख्य भूमिका निभाई, जिनमें शामिल है प्रारंभ में ही बॉक्स ऑफिस पर इन फिल्मों का जबरदस्त सफलता के बावजूद उन्नीस सौ बानवे और उन्नीस सौ तिरानवे में रिलीज हुई इनकी तमाम फिल्में सफल रही। उन्नीस सौ छियानवे के बाद दो सफल फिल्मों दी और इनमें से पहली संजय लीला भंसाली की दिशामुक्त शुरुआत और खामोशी द म्यूजिकल थी, जिसे जिसे सह कलाकार के रूप में मनीषा कोइराला, नाना पाटेकर और सीमा विश्वास थी। हालांकि यह फिल्म और यह फिल्म बॉक्स ऑफिस पर सफलता रही और सफलता रही और समीक्षकों द्वारा सराही गई। इनकी अगली सफलता सनी देओल और करिश्मा कपूर के साथ राज कंवर की एक्शन हिट फिल्म जीत से रही थी। उन्नीस सौ संतानवे में इनकी दो फिल्में जुड़वा और औजार रिलीज हुई और पहली वाली फिल्म डेविड धवन के निर्देशक वाली एक हास्य फिल्म थी, जिसमें जन्म के समय बिछुड़ जाने के कारण दोहरी भूमिका निभाई। सूरज आर बड़जात्या के द्वारा निर्देशित दूसरी फिल्म सहयोग करने में रोमांस फिल्म हम आपके हैं कौन में सहायक कलाकार की भूमिका निभाई और सुपरस्टार अभिनेत्री माधुरी दीक्षित के साथ खान ने दो हज़ार खान ने उन्नीस सौ चौदह में चौरानवे में अपनी पहली सफलता का इतिहास पुनः दोहराया।
बात करें दोस्तों सुपरस्टार अभिनेत्री अनुष्का शर्मा एक मॉडल और बॉलीवुड फिल्मों की उद्योग बॉलीवुड फिल्मों उद्योग की एक अभिनेत्री है। इन्होंने अपनी अभिनय सफर 2008 में आई प्रसिद्ध हुई फिल्म हिंदी फिल्म रब ने बना दी जोड़ी के साथ शुरुआत की थी, जो कि आदित्य चोपड़ा बनाई गई थी। और उसके बाद उन्होंने अपनी सुरती और कक्कड़ द्वारा कक्कड़ द्वारा बनाई गई फिल्म बैंड बाजा बारात 2010 के लिए काफ़ी सराहा गया था। दोनों ही फिल्म ने इन्हें फिल्मफेयर पुरस्कारों में सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का नामांकन दिलाया और सुपरस्टार अभिनेत्री अनुष्का शर्मा ने 11 दिसंबर 2017 को प्रसिद्ध खिलाड़ी क्रिकेटर खिलाड़ी विराट कोहली से शादी की थी। वैसे ही दोस्तों बात करें इनकी करियर की शुरुआत, इनकी फिल्मी करियर की शुरुआत अनुष्का शर्मा ने अनुष्का शर्मा ने 2010 में 2010 में अनुष्का शर्मा ने यश राज फिल्म के साथ अपनी तीन फिल्मों का सौदा बैंड बाजा बारात के साथ बैंड बाजा बारात के साथ पूजा पूरा किया और जिसे मनीषा शर्मा ने बनाया था और रणबीर कप रणवीर सिंह इसमें प्रमुख भूमिका में थे और फिल्म को अच्छी समीक्षा मिली और फिल्म सफल रही। अनुष्का शर्मा के अभिनय भी अभिनय की भी तारीफ हुई थी। यह अक्सर नोट किए गए और ये फिल्म अनुष्का के लिए करियर के लिए प्रमुख रही थी, क्योंकि इसने क्योंकि इसने उनके काफ़ी पहचान दिलाई थी। सितंबर 2013 में अनुष्का शर्मा ने एक फिल्म शो में रैप पर हिस्सा लिया और दिवंगत फिल्म निर्माता यश चोपड़ा की याद और आयोजित किया था। उन्होंने का उन्होंने कोलकाता में आयोजित उन्होंने वाले और 2015 में इंजीनियर प्रीमियर गीत के लीग के लिए उद्घाटन समारोह में भाग लिया था। बात करें दोस्तों सुपरस्टार अभिनेता रणदीप हुड्डा। रणदीप हुड्डा ये एक भारतीय अभिनेता है जो हिंदी फिल्मों में नजर आते हैं। विद्यार्थी जीवन में ही रणदीप हुड्डा ने अभिनय क्षेत्र में कदम रखा और मेलबर्न ऑस्ट्रेलियन में अपनी शिक्षा पूरी करके हुड्डा भारत वापस आ गए। मॉडल तथा रंगमंच अभिनेता तौर पर कार्य करने लगे और हुड्डा ने अपनी बॉलीवुड करियर की शुरुआत 2001 में मीर नायर की मानसून में अभिनय किया था।
फिल्म से फिल्म से की और हालांकि फिल्म में उनके अपने अच्छे काम के पश्चात भी इन्होंने अगली परियोजना के लिए चार वर्ष तक परीक्षा की और 2005 में रिलीज हुई राम गोपाल वर्मा की फिल्म डी में अपने किरदार के लिए हुड्डा को आलोचकों की प्रशंसा प्राप्त की। डी के बाद हुड्डा ने कई सफल परियोजना के कार्य कार्य किया और अगली सफलता इन्होंने मिलान लुथारिया की कई 2010 की film once upon a time साबित हुई थी। बात करें दोस्तों सुपरस्टार दबंग खान यानी सलमान खान सर की फिल्म की कहानी के थोड़ा सा बारे में। इस फिल्म में सुपरस्टार सलमान खान सुल्तान अली खान का किरदार निभाया है, जबकि अनुष्का शर्मा आरफा अली खान का किरदार निभाया है। वैसे ही रणदीप हुड्डा फतेह सिंह सुल्तान का कोच का किरदार निभाया है। बात करें दोस्तों फिल्म की कहानी के बारे में थोड़ा सा दोस्तों सुल्तान मूवी का कहानी सुल्तान अली खान सलमान खान एक माध्यम युवा का पूर्व पहलवान था जो हरियाणा के एक छोटे से शहर में रहता था। आकाश ओबराय अमित साध एक प्रो टेक डाउन एक प्रो टेक डाउन लीग का मालिक रहता है और वह इसे बहुत और इसे बहुत प्रसिद्ध करने के लिए एक भारतीय पहलवान को रखना चाहता है। इसके लिए वह सुल्तान से बात करता है, लेकिन सुल्तान लेकिन सुल्तान साफ साफ मना कर देता है। आकाश आकाश अब उसके पहलवानी छोड़ने के कारण जानने के लिए उसके दोस्त गोविंद अंत शर्मा से बात करता है। उसके बाद गोविंद उसके बाद गोविंद उसे आठ साल पहले की कहानी बताता है जब सुल्तान को आरफा अनुष्का शर्मा से प्यार हो जाता है, लेकिन आरफा उसे मना कर देती है और सुल्तान इसके बाद कई महीने तक बहुत मेहनत करता है और पहलवानी के पहलवानी के एक मुकाबले में हिस्सा लेता है और इस मुकाबले को जीतने के बाद जल्द ही आरफा और उसकी शादी हो जाती है और वो राष्ट्रीय स्तर पर राष्ट्रीय स्तर का पहलवान बन जाता है। यह सब यह कुछ समय बाद आरफा माँ बनने वाली होती है तो और पहलवानी छोड़ देती है।
जिस दिन उसका बच्चा होने वाला होता है उसी दिन वह और मुकाबले में जीत जाता है और जब वापस आता है तो वो पता चलता है कि उसका बच्चा खून उसका बच्चा खून की कमी से का खून की कमी के कारण से मर गया है और उसका खून वो होता है और जो सुल्तान का भी होता है, लेकिन उसके नहीं रहने के कारण कोई और खून देने वाला भी नहीं मिलता। इस कारण आरफा उसे ही इस कारण आरफा उसे ही उस बच्चे के मरने का कारण सोचती है। इसके बाद सुल्तान अकेला वहां रक्त बैंक बनाने के लिए पैसा जमा करने लगता है। इस बात का पता चलते ही आकाश सुल्तान को बोलता है कि यदि वह लीग में हिस्सा ले लेता है तो उसके उसे उसका सपना पूरा करने के लिए पूरे पैसे मिल जाएंगे। सुल्तान मान जाता है और उसके साथ और उसके साथ दिल्ली चले जाता है, लेकिन तब उस तब तक उसका शरीर बेढंगा और मोटा रहता है और इसी कारण वह उसे फतेह सिंह फतेह सिंह Randeep Hooda के पास छोड़ देता है, जहां वह कुछ सप्ताह के लिए अभ्यास करता है और पूरी तरह से पूरी तरह से सेहतमंद सेहतमंद होने के बाद पहले ही मुकाबले में सुल्तान जीत जाता है, लेकिन सेमीफाइनल में उसे बहुत बुरी तरह से चोट लग जाती है और वह अस्पताल में भर्ती हो जाता है। डॉक्टर आकाश को कहते हैं कि जब तक वह पूरी तरह से ठीक न हो जाता तो उन्हें लड़ाई नहीं लड़नी चाहिए। इसके बाद आरफा अस्पताल में आ जाती है और उसे इस काम को पूरा करने के लिए बोलती है। सुल्तान दर्द के बाद भी इस प्रतियोगिता को जीत जाता है और सुल्तान और आरफा फिर से एक हो जाते हैं। इसके बाद सुल्तान अपने इनाम के पैसे से एक ब्लड बैंक बनाना बनाता है और इसे कुछ वर्षों के बाद आरफा एक बच्ची को जन्म देती है। फिल्म का संगीत सुल्तान मूवी के संगीत की रचना विशाल शेखर द्वारा किया गया है और जबकि बोल बोल ईश्वर कामिल के है और गाने का एल्बम 31 मई 2016 को प्रदर्शित किया गया था।
फिल्म में सुपरस्टार सलमान खान सुपरस्टार सलमान खान ने काफ़ी ज़बरदस्त भूमिका निभाई है और सुपरस्टार सलमान खान अनुष्का शर्मा की जोड़ी ये सुल्तान मूवी में काफ़ी ज़बरदस्त दिख रही थी, जो फैंस ने काफ़ी अच्छा किया था। सुपरस्टार सलमान खान ने अपने अभिनय की शुरुआत उन्नीस सौ अट्ठासी में आई फिल्म बीवी हो तो ऐसी से की थी, जहां उन्होंने सहायक कलाकार की भूमिका निभाई थी। बॉलीवुड फिल्म में उनकी पहली प्रमुख भूमिका सूरज आर बड़जात्या की रोमांस फिल्म मैंने प्यार किया उन्नीस सौ नवासी में थी और यह फिल्म भारत में भारत की सर्वाधिक कमाई करने वाली फिल्मों में से एक बन गई। इस फिल्म के लिए उन्हें फिल्मफेयर का सर्वश्रेष्ठ नए अभिनेता का पुरस्कार मिला। वह फिल्मफेयर सर्वश्रेष्ठ अभिनेता के लिए अभिनेता के लिए नामांकन भी प्राप्त किया था। उन्नीस सौ नब्बे में आई फिल्म खान की केवल एक ही फिल्म रिलीज की गई थी, जिसका नाम था बागी और रिबेल फॉर लव। इसमें दक्षिण भारत की अभिनेत्री नागमा मुख्य भूमिका में थी। यह फिल्म बॉक्स ऑफिस पर सफल रही थी और इसे और इसके बाद वर्ष उन्नीस सौ इक्यानवे में इनके लिए सफल वर्ष साबित हुआ, जब इन्होंने लगातार तीन सफल हिट फिल्मों में मुख्य भूमिका निभाई, जिनमें शामिल है प्रारंभ में ही बॉक्स ऑफिस पर इन फिल्मों का जबरदस्त सफलता के बावजूद उन्नीस सौ बानवे और उन्नीस सौ तिरानवे में रिलीज हुई इनकी तमाम फिल्में सफल रही। उन्नीस सौ छियानवे के बाद दो सफल फिल्मों दी और इनमें से पहली संजय लीला भंसाली की दिशामुक्त शुरुआत और खामोशी द म्यूजिकल थी, जिसे जिसे सह कलाकार के रूप में मनीषा कोइराला, नाना पाटेकर और सीमा विश्वास थी। हालांकि यह फिल्म और यह फिल्म बॉक्स ऑफिस पर सफलता रही और सफलता रही और समीक्षकों द्वारा सराही गई। इनकी अगली सफलता सनी देओल और करिश्मा कपूर के साथ राज कंवर की एक्शन हिट फिल्म जीत से रही थी। उन्नीस सौ संतानवे में इनकी दो फिल्में जुड़वा और औजार रिलीज हुई और पहली वाली फिल्म डेविड धवन के निर्देशक वाली एक हास्य फिल्म थी, जिसमें जन्म के समय बिछुड़ जाने के कारण दोहरी भूमिका निभाई। सूरज आर बड़जात्या के द्वारा निर्देशित दूसरी फिल्म सहयोग करने में रोमांस फिल्म हम आपके हैं कौन में सहायक कलाकार की भूमिका निभाई और सुपरस्टार अभिनेत्री माधुरी दीक्षित के साथ खान ने दो हज़ार खान ने उन्नीस सौ चौदह में चौरानवे में अपनी पहली सफलता का इतिहास पुनः दोहराया।
बात करें दोस्तों सुपरस्टार अभिनेत्री अनुष्का शर्मा एक मॉडल और बॉलीवुड फिल्मों की उद्योग बॉलीवुड फिल्मों उद्योग की एक अभिनेत्री है। इन्होंने अपनी अभिनय सफर 2008 में आई प्रसिद्ध हुई फिल्म हिंदी फिल्म रब ने बना दी जोड़ी के साथ शुरुआत की थी, जो कि आदित्य चोपड़ा बनाई गई थी। और उसके बाद उन्होंने अपनी सुरती और कक्कड़ द्वारा कक्कड़ द्वारा बनाई गई फिल्म बैंड बाजा बारात 2010 के लिए काफ़ी सराहा गया था। दोनों ही फिल्म ने इन्हें फिल्मफेयर पुरस्कारों में सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का नामांकन दिलाया और सुपरस्टार अभिनेत्री अनुष्का शर्मा ने 11 दिसंबर 2017 को प्रसिद्ध खिलाड़ी क्रिकेटर खिलाड़ी विराट कोहली से शादी की थी। वैसे ही दोस्तों बात करें इनकी करियर की शुरुआत, इनकी फिल्मी करियर की शुरुआत अनुष्का शर्मा ने अनुष्का शर्मा ने 2010 में 2010 में अनुष्का शर्मा ने यश राज फिल्म के साथ अपनी तीन फिल्मों का सौदा बैंड बाजा बारात के साथ बैंड बाजा बारात के साथ पूजा पूरा किया और जिसे मनीषा शर्मा ने बनाया था और रणबीर कप रणवीर सिंह इसमें प्रमुख भूमिका में थे और फिल्म को अच्छी समीक्षाएं मिली और फिल्म सफल रही। अनुष्का शर्मा के अभिनय भी अभिनय की भी तारीफ हुई थी। यह अक्सर नोट किए गए और ये फिल्म अनुष्का के लिए करियर के लिए प्रमुख रही थी, क्योंकि इसने क्योंकि इसने उनके काफ़ी पहचान दिलाई थी। सितंबर 2013 में अनुष्का शर्मा ने एक फिल्म शो में रैप पर हिस्सा लिया और दिवंगत फिल्म निर्माता यश चोपड़ा की याद और आयोजित किया था। उन्होंने का उन्होंने कोलकाता में आयोजित उन्होंने वाले और 2015 में इंजीनियर प्रीमियर गीत के लीग के लिए उद्घाटन समारोह में भाग लिया था। बात करें दोस्तों सुपरस्टार अभिनेता Randeep Hooda. Randeep हुड्डा ये एक भारतीय अभिनेता है जो हिंदी फिल्मों में नजर आते हैं। विद्यार्थी जीवन में ही रणदीप हुड्डा ने अभिनय क्षेत्र में कदम रखा और मेलबर्न ऑस्ट्रेलियन में अपनी शिक्षा पूरी करके हुड्डा भारत वापस आ गए। मॉडल तथा रंगमंच अभिनेता तौर पर कार्य करने लगे और हुड्डा ने अपनी बॉलीवुड करियर की शुरुआत 2001 में मीर नायर की मानसून में अभिनय किया था।
फिल्म से फिल्म से की और हालांकि फिल्म में उनके अपने अच्छे काम के पश्चात भी इन्होंने अगली परियोजना के लिए चार वर्ष तक परीक्षा की और 2005 में रिलीज हुई राम गोपाल वर्मा की फिल्म डी में अपने किरदार के लिए हुड्डा को आलोचकों की प्रशंसा प्राप्त की। डी के बाद हुड्डा ने कई सफल परियोजना के कार्य कार्य किया और अगली सफलता इन्होंने मिलन लुथारिया की कई 2010 की film once upon a time a time in Mumbai में से की और जो इनके कैरियर का निर्माण बिंदु रहा और इसके पश्चात से ही साहिब बीबी और गैंगस्टर 2011 जन्नत टू 2000
सलमान खान सुल्तान अली खान का किरदार निभाया है, जबकि अनुष्का शर्मा आरफा अली खान का किरदार निभाया है। वैसे ही Randeep Hooda फतेह सिंह सुल्तान का कोच का किरदार निभाया है। बात करें दोस्तों फिल्म की कहानी के बारे में थोड़ा सा दोस्तों, सुल्तान मूवी का कहानी सुल्तान अली खान सलमान खान एक माध्यम में युवा का पूर्व पहलवान था जो हरियाणा के एक छोटे से शहर में रहता था। आकाश ओबराय अमित साध एक प्रो टेक डाउन एक प्रो टेक डाउन लीग का मालिक रहता है और वह इसे बहुत और इसे बहुत प्रसिद्ध करने के लिए एक भारतीय पहलवान को रखना चाहता है। इसके लिए वह सुल्तान से बात करता है, लेकिन सुल्तान लेकिन सुल्तान साफ साफ मना कर देता है। आकाश आकाश अब उसके पहलवानी छोड़ने के कारण जानने के लिए उसके दोस्त गोविंद अंत शर्मा से बात करता है। उसके बाद गोविंद उसके बाद गोविंद उसे आठ साल पहले की कहानी बताता है जब सुल्तान को आरफा अनुष्का शर्मा से प्यार हो जाता है, लेकिन आरफा उसे मना कर देती है और सुल्तान इसके बाद कई महीने तक बहुत मेहनत करता है और पहलवानी के पहलवानी के एक मुकाबले में हिस्सा लेता है और इस मुकाबले को जीतने के बाद जल्द ही आरफा और उसकी शादी हो जाती है और वो राष्ट्रीय स्तर पर राष्ट्रीय स्तर का पहलवान बन जाता है। यह सब यह कुछ समय बाद आरफा माँ बनने वाली होती है तो और पहलवानी छोड़ देती है।
जिस दिन उसका बच्चा होने वाला होता है उसी दिन वह और मुकाबले में जीत जाता है और जब वापस आता है तो वो पता चलता है कि उसका बच्चा खून उसका बच्चा खून की कमी से का खून की कमी के कारण से मर गया है और उसका खून वो होता है और जो सुल्तान का भी होता है, लेकिन उसके नहीं रहने के कारण कोई और खून देने वाला भी नहीं मिलता। इस कारण आरफा उसे ही इस कारण आरफा उसे ही उस बच्चे के मरने का कारण सोचती है। इसके बाद सुल्तान अकेला वहां रक्त बैंक बनाने के लिए पैसा जमा करने लगता है। इस बात का पता चलते ही आकाश सुल्तान को बोलता है कि यदि वह लीग में हिस्सा ले लेता है तो उसके उसे उसका सपना पूरा करने के लिए पूरे पैसे मिल जाएंगे। सुल्तान मान जाता है और उसके साथ और उसके साथ दिल्ली चले जाता है, लेकिन तब उस तब तक उसका शरीर बेढंगा और मोटा रहता है और इसी कारण वह उसे फतेह सिंह फतेह सिंह Randeep Hooda के पास छोड़ देता है, जहां वह कुछ सप्ताह के लिए अभ्यास करता है और पूरी तरह से पूरी तरह से सेहतमंद सेहतमंद होने के बाद पहले ही मुकाबले में सुल्तान जीत जाता है, लेकिन सेमीफाइनल में उसे बहुत बुरी तरह से चोट लग जाती है और वह अस्पताल में भर्ती हो जाता है। डॉक्टर आकाश को कहते हैं कि जब तक वह पूरी तरह से ठीक न हो जाता तो उन्हें लड़ाई नहीं लड़नी चाहिए। इसके बाद आरफा अस्पताल में आ जाती है और उसे इस काम को पूरा करने के लिए बोलती है। सुल्तान दर्द के बाद भी इस प्रतियोगिता को जीत जाता है और सुल्तान और आरफा फिर से एक हो जाते हैं। इसके बाद सुल्तान अपने इनाम के पैसे से एक ब्लड बैंक बनाना बनाता है और इसे कुछ वर्षों के बाद आरफा एक बच्ची को जन्म देती है। फिल्म का संगीत सुल्तान मूवी के संगीत की रचना विशाल शेखर द्वारा किया गया है और जबकि बोल बोल ईश्वर दी कामिल के है और गाने का एल्बम 31 मई 2016 को प्रदर्शित किया गया था।
फिल्म में सुपरस्टार सलमान खान सुपरस्टार सलमान खान ने काफ़ी ज़बरदस्त भूमिका निभाई है और सुपरस्टार सलमान खान अनुष्का शर्मा की जोड़ी ये सुल्तान मूवी में काफ़ी ज़बरदस्त दिख रही थी, जो फैंस ने काफ़ी अच्छा किया था। सुपरस्टार सलमान खान ने अपने अभिनय की शुरुआत उन्नीस सौ अट्ठासी में आई फिल्म बीवी हो तो ऐसी से की थी, जहां उन्होंने सहायक कलाकार की भूमिका निभाई थी। बॉलीवुड फिल्म में उनकी पहली प्रमुख भूमिका सूरज आर बड़जात्या की रोमांस फिल्म मैंने प्यार किया उन्नीस सौ नवासी में थी और यह फिल्म भारत में भारत की सर्वाधिक कमाई करने वाली फिल्मों में से एक बन गई। इस फिल्म के लिए उन्हें फिल्मफेयर का सर्वश्रेष्ठ नए अभिनेता का पुरस्कार मिला। वह फिल्मफेयर सर्वश्रेष्ठ अभिनेता के लिए अभिनेता के लिए नामांकन भी प्राप्त किया था। उन्नीस सौ नब्बे में आई फिल्म खान की केवल एक ही फिल्म रिलीज की गई थी, जिसका नाम था बागी और रिबेल फॉर लव। इसमें दक्षिण भारत की अभिनेत्री नागमा मुख्य भूमिका में थी। यह फिल्म बॉक्स ऑफिस पर सफल रही थी और इसे और इसके बाद वर्ष उन्नीस सौ इक्यानवे में इनके लिए सफल वर्ष साबित हुआ, जब इन्होंने लगातार तीन सफल हिट फिल्मों में मुख्य भूमिका निभाई, जिनमें शामिल है प्रारंभ में ही बॉक्स ऑफिस पर इन फिल्मों का जबरदस्त सफलता के बावजूद उन्नीस सौ बानवे और उन्नीस सौ तिरानवे में रिलीज हुई इनकी तमाम फिल्में सफल रही। उन्नीस सौ छियानवे के बाद दो सफल फिल्मों दी और इनमें से पहली संजय लीला भंसाली की दिशामुक्त शुरुआत और खामोशी द म्यूजिकल थी, जिसे जिसे सह कलाकार के रूप में मनीषा कोइराला, नाना पाटेकर और सीमा विश्वास थी। हालांकि यह फिल्म और यह फिल्म बॉक्स ऑफिस पर सफलता रही और सफलता रही और समीक्षकों द्वारा सराही गई। इनकी अगली सफलता सनी देओल और करिश्मा कपूर के साथ राज कंवर की एक्शन हिट फिल्म जीत से रही थी। उन्नीस सौ संतानवे में इनकी दो फिल्में जुड़वा और औजार रिलीज हुई और पहली वाली फिल्म डेविड धवन के निर्देशक वाली एक हास्य फिल्म थी, जिसमें जन्म के समय बिछुड़ जाने के कारण दोहरी भूमिका निभाई। सूरज आर बड़जात्या के द्वारा निर्देशित दूसरी फिल्म सहयोग करने में रोमांस फिल्म हम आपके हैं कौन में सहायक कलाकार की भूमिका निभाई और सुपरस्टार अभिनेत्री माधुरी दीक्षित के साथ खान ने दो हज़ार खान ने उन्नीस सौ चौदह में चौरानवे में अपनी पहली सफलता का इतिहास पुनः दोहराया।
बात करें दोस्तों सुपरस्टार अभिनेत्री अनुष्का शर्मा एक मॉडल और बॉलीवुड फिल्मों की उद्योग बॉलीवुड फिल्मों उद्योग की एक अभिनेत्री है। इन्होंने अपनी अभिनय सफर 2008 में आई प्रसिद्ध हुई फिल्म हिंदी फिल्म रब ने बना दी जोड़ी के साथ शुरुआत की थी, जो कि आदित्य चोपड़ा बनाई गई थी। और उसके बाद उन्होंने अपनी सुरती और कक्कड़ द्वारा कक्कड़ द्वारा बनाई गई फिल्म बैंड बाजा बारात 2010 के लिए काफ़ी सराहा गया था। दोनों ही फिल्म ने इन्हें फिल्मफेयर पुरस्कारों में सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का नामांकन दिलाया और सुपरस्टार अभिनेत्री अनुष्का शर्मा ने 11 दिसंबर 2017 को प्रसिद्ध खिलाड़ी क्रिकेटर खिलाड़ी विराट कोहली से शादी की थी। वैसे ही दोस्तों बात करें इनकी करियर की शुरुआत, इनकी फिल्मी करियर की शुरुआत अनुष्का शर्मा ने अनुष्का शर्मा ने 2010 में 2010 में अनुष्का शर्मा ने यश राज फिल्म के साथ अपनी तीन फिल्मों का सौदा बैंड बाजा बारात के साथ बैंड बाजा बारात के साथ पूजा पूरा किया और जिसे मनीषा शर्मा ने बनाया था और रणबीर कप रणवीर सिंह इसमें प्रमुख भूमिका में थे और फिल्म को अच्छी समीक्षाएँ मिली और फिल्म सफल रही। अनुष्का शर्मा के अभिनय भी अभिनय की भी तारीफ हुई थी। यह अक्सर नोट किए गए और ये फिल्म अनुष्का के लिए करियर के लिए प्रमुख रही थी, क्योंकि इसने क्योंकि इसने उनके काफ़ी पहचान दिलाई थी। सितंबर 2013 में अनुष्का शर्मा ने एक फिल्म शो में रैप पर हिस्सा लिया और दिवंगत फिल्म निर्माता यश चोपड़ा की याद और आयोजित किया था। उन्होंने का उन्होंने कोलकाता में आयोजित उन्होंने वाले और 2015 में इंजीनियर प्रीमियर गीत के लीग के लिए उद्घाटन समारोह में भाग लिया था। बात करें दोस्तों सुपरस्टार अभिनेता रणदीप हुड्डा। रणदीप हुड्डा ये एक भारतीय अभिनेता है जो हिंदी फिल्मों में नजर आते हैं। विद्यार्थी जीवन में ही रणदीप हुड्डा ने अभिनय क्षेत्र में कदम रखा और मेलबर्न ऑस्ट्रेलियन में अपनी शिक्षा पूरी करके हुड्डा भारत वापस आ गए। मॉडल तथा रंगमंच अभिनेता तौर पर कार्य करने लगे और हुड्डा ने अपनी बॉलीवुड करियर की शुरुआत 2001 में मीर नायर की मानसून में अभिनय किया था।
फिल्म से फिल्म से की और हालांकि फिल्म में उनके अपने अच्छे काम के पश्चात भी इन्होंने अगली परियोजना के लिए चार वर्ष तक परीक्षा की और 2005 में रिलीज हुई राम गोपाल वर्मा की फिल्म डी में अपने किरदार के लिए हुड्डा को आलोचकों की प्रशंसा प्राप्त की। डी के बाद हुड्डा ने कई सफल परियोजना के कार्य कार्य किया और अगली सफलता इन्होंने मिलान लुथारिया की कई 2010 की film once upon a time माध्यम में युवा का पूर्व पहलवान था, जो हरियाणा के एक छोटे से शहर में रहता था। आकाश ओबराय अमित साध एक प्रो टेक डाउन एक प्रो टेक डाउन लीग का मालिक रहता है और वह इसे बहुत और इसे बहुत प्रसिद्ध करने के लिए एक भारतीय पहलवान को रखना चाहता है। इसके लिए वह सुल्तान से बात करता है, लेकिन सुल्तान लेकिन सुल्तान साफ साफ मना कर देता है। आकाश आकाश अब उसके पहलवानी छोड़ने के कारण जानने के लिए उसके दोस्त गोविंद अंत शर्मा से बात करता है। उसके बाद गोविंद उसके बाद गोविंद उसे आठ साल पहले की कहानी बताता है, जब सुल्तान को आरफा अनुष्का शर्मा से प्यार हो जाता है, लेकिन आरफा उसे मना कर देती है और सुल्तान इसके बाद कई महीने तक बहुत मेहनत करता है और पहलवानी के पहलवानी के एक मुकाबले में हिस्सा लेता है और इस मुकाबले को जीतने के बाद जल्द ही आरफा और उसकी शादी हो जाती है और वो राष्ट्रीय स्तर पर राष्ट्रीय स्तर का पहलवान बन जाता है। यह सब यह कुछ समय बाद आरफा माँ बनने वाली होती है तो और पहलवानी छोड़ देती है। जिस दिन उसका बच्चा होने वाला होता है उसी दिन वह और मुकाबले में जीत जाता है और जब वापस आता है तो वो पता चलता है कि उसका बच्चा खून उसका बच्चा खून की कमी से का खून की कमी के कारण से मर गया है और उसका खून वो होता है और जो सुल्तान का भी होता है, लेकिन उसके नहीं रहने के कारण कोई और खून देने वाला भी नहीं मिलता। इस कारण आरफा उसे ही इस कारण आरफा उसे ही उस बच्चे के मरने का कारण सोचती है। इसके बाद सुल्तान अकेला वहां रक्त बैंक बनाने के लिए पैसा जमा करने लगता है।
इस बात का पता चलते ही आकाश सुल्तान को बोलता है कि यदि वह लीग में हिस्सा ले लेता है तो उसके, उसे उसका सपना पूरा करने के लिए पूरे पैसे मिल जाएंगे। सुल्तान मान जाता है और उसके साथ और उसके साथ दिल्ली चले जाता है। लेकिन तब उस तब तक उसका शरीर बेढंगा और मोटा रहता है और इसी कारण वह उसे फतेह सिंह फतेह सिंह Randeep Hooda के पास छोड़ देता है, जहां वह कुछ सप्ताह के लिए अभ्यास करता है और पूरी तरह से पूरी तरह से सहमतन सहमतन होने के बाद पहले ही मुकाबले में सुल्तान जीत जाता है। लेकिन सेमीफाइनल में उसे बहुत बुरी तरह से चोट लग जाती है और वह अस्पताल में भर्ती हो जाता है। डॉक्टर आकाश को कहते हैं कि जब तक वह पूरी तरह से ठीक न हो जाता तो उन्हें लड़ाई नहीं लड़नी चाहिए। इसके बाद आरफा अस्पताल में आ जाती है और उसे इस काम को पूरा करने के लिए बोलती है। सुल्तान दर्द के बाद भी इस प्रतियोगिता को जीत जाता है और सुल्तान और आरफा फिर से एक हो जाते हैं। इसके बाद सुल्तान अपने इनाम के पैसे से एक ब्लड बैंक बनाना, बनाता है और इसे कुछ वर्षों के बाद आरफा एक बच्ची को जन्म देती है। फिल्म का संगीत सुल्तान मूवी के संगीत की रचना विशाल शेखर द्वारा किया गया है और जबकि बोल बोल ईश्वरदी कामिल के है और गाने का एल्बम 31 मई 2016 को प्रदर्शित किया गया था। फिल्म में सुपरस्टार सलमान खान सुपरस्टार सलमान खान ने काफ़ी ज़बरदस्त भूमिका निभाई है और सुपरस्टार सलमान खान अनुष्का शर्मा की जोड़ी ये सुल्तान मूवी में काफ़ी ज़बरदस्त दिख रही थी, जो फैंस ने काफ़ी अच्छा किया था। सुपरस्टार सलमान खान ने अपने अभिनय की शुरुआत उन्नीस सौ अट्ठासी में आई फिल्म बीवी हो तो ऐसी से की थी, जहां उन्होंने सहायक कलाकार की भूमिका निभाई थी। बॉलीवुड फिल्म में उनकी पहली प्रमुख भूमिका सूरज आर बड़जात्या की रोमांस फिल्म मैंने प्यार किया उन्नीस सौ नवासी में थी और यह फिल्म भारत में भारत की सर्वाधिक कमाई करने वाली फिल्मों में से एक बन गई। इस फिल्म के लिए उन्हें फिल्मफेयर का सर्वश्रेष्ठ नए अभिनेता का पुरस्कार मिला। वह फिल्मफेयर सर्वश्रेष्ठ अभिनेता के लिए अभिनेता के लिए नामांकन भी प्राप्त किया था।
उन्नीस सौ नब्बे में आई फिल्म खान की केवल एक ही फिल्म रिलीज की गई थी, जिसका नाम था बागी और रिबेल फॉर लव। इसमें दक्षिण भारत की अभिनेत्री नागमा मुख्य भूमिका में थी। यह फिल्म बॉक्स ऑफिस पर सफल रही थी और इसे और इसके बाद वर्ष उन्नीस सौ इक्यानवे में इनके लिए सफल वर्ष साबित हुआ, जब इन्होंने लगातार तीन सफल हिट फिल्मों में मुख्य भूमिका निभाई, जिनमें शामिल है प्रारंभ में ही बॉक्स ऑफिस पर इन फिल्मों का जबरदस्त सफलता के बावजूद उन्नीस सौ बानवे और उन्नीस सौ तिरानवे में रिलीज हुई इनकी तमाम फिल्में सफल रही। उन्नीस सौ छियानवे के बाद दो सफल फिल्मों दी और इनमें से पहली संजय लीला भंसाली की दिशामुक्त शुरुआत और खामोशी द म्यूजिकल थी, जिसे जिसे सह कलाकार के रूप में मनीषा कोइराला, नाना पाटेकर और सीमा विश्वास थी। हालांकि यह फिल्म और यह फिल्म बॉक्स ऑफिस पर सफलता रही और सफलता रही और समीक्षकों द्वारा सराही गई। इनकी अगली सफलता सनी देओल और करिश्मा कपूर के साथ राज कंवर की एक्शन हिट फिल्म जीत से रही थी। उन्नीस सौ संतानवे में इनकी दो फिल्में जुड़वा और औजार रिलीज हुई और पहली वाली फिल्म डेविड धवन के निर्देशक वाली एक हास्य फिल्म थी, जिसमें जन्म के समय बिछुड़ जाने के कारण दोहरी भूमिका निभाई। सूरज आर बड़जात्या के द्वारा निर्देशित दूसरी फिल्म सहयोग करने में रोमांस फिल्म हम आपके हैं कौन में सहायक कलाकार की भूमिका निभाई और सुपरस्टार अभिनेत्री माधुरी दीक्षित के साथ खान ने दो हज़ार खान ने उन्नीस सौ चौदह में चौरानवे में अपनी पहली सफलता का इतिहास पुनः दोहराया। बात करें दोस्तों सुपरस्टार अभिनेत्री अनुष्का शर्मा एक मॉडल और बॉलीवुड फिल्मों की उद्योग बॉलीवुड फिल्मों उद्योग की एक अभिनेत्री है। इन्होंने अपनी अभिनय सफर 2008 में आई प्रसिद्ध हुई फिल्म हिंदी फिल्म रब ने बना दी जोड़ी के साथ शुरुआत की थी, जो कि आदित्य चोपड़ा बनाई गई थी और उसके बाद उन्होंने अपनी सुरती और कक्कड़ द्वारा कक्कड़ द्वारा बनाई गई फिल्म बैंड बाजा बारात 2010 के लिए काफ़ी सराहा गया था। दोनों ही फिल्म ने इन्हें फिल्मफेयर पुरस्कारों में सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का नामांकन दिलाया और सुपरस्टार अभिनेत्री अनुष्का शर्मा ने 11 दिसंबर 2017 को प्रसिद्ध खिलाड़ी क्रिकेटर खिलाड़ी विराट कोहली से शादी की थी।
वैसे ही दोस्तों बात करें इनकी करियर की शुरुआत, इनकी फिल्मी करियर की शुरुआत अनुष्का शर्मा ने अनुष्का शर्मा ने 2010 में 2010 में अनुष्का शर्मा ने यश राज फिल्म के साथ अपनी तीन फिल्मों का सौदा बैंड बाजा बारात के साथ बैंड बाजा बारात के साथ पूजा पूरा किया और जिसे मनीषा शर्मा ने बनाया था। और रणबीर कप रणवीर सिंह इसमें प्रमुख भूमिका में थे और फिल्म को अच्छी समीक्षा मिली और फिल्म सफल रही। अनुष्का शर्मा के अभिनय भी अभिनय की भी तारीफ हुई थी। यह अक्सर नोट किए गए और ये फिल्म अनुष्का के लिए करियर के लिए प्रमुख रही थी क्योंकि इसने क्योंकि इसने उनके काफ़ी पहचान दिलाई थी। सितंबर 2013 में अनुष्का शर्मा ने एक फिल्म शो में रैप पर हिस्सा लिया और दिवंगत फिल्म निर्माता यश चोपड़ा की याद और आयोजित किया था। उन्होंने का उन्होंने कोलकाता में आयोजित उन्होंने वाले और 2015 में इंजीनियर प्रीमियर गीत के लीग के लिए उद्घाटन समारोह में भाग लिया था। बात करें दोस्तों सुपरस्टार अभिनेता रणदीप हुड्डा। रणदीप हुड्डा ये एक भारतीय अभिनेता है जो हिंदी फिल्मों में नजर आते हैं। विद्यार्थी जीवन में ही रणदीप हुड्डा ने अभिनय क्षेत्र में कदम रखा और मेलबर्न ऑस्ट्रेलियन में अपनी शिक्षा पूरी करके हुड्डा भारत वापस आ गए। मॉडल तथा रंगमंच अभिनेता तौर पर कार्य करने लगे और हुड्डा ने अपनी बॉलीवुड करियर की शुरुआत 2001 में मीर नायर की मानसून में अभिनय किया था। फिल्म से फिल्म से की और हालांकि फिल्म में उनके अपने अच्छे काम के पश्चात भी इन्होंने अगली परियोजना के लिए चार वर्ष तक परीक्षा की और 2005 में रिलीज हुई राम गोपाल वर्मा की फिल्म डी में अपने किरदार के लिए हुड्डा को आलोचकों की प्रशंसा प्राप्त की। डी के बाद हुड्डा ने कई सफल परियोजना के कार्य कार्य किया और अगली सफलता इन्होंने मिलन लुथारिया की कई 2010 की film once upon a time a time in Mumbai में से की और जो इनके करियर का निर्माण बिंदु रहा और इसके पश्चात से हिसाब साहिब बीबी और गैंगस्टर 2001 ये फिल्म कमाई के मामले में काफ़ी अच्छा प्रदर्शन किया था और ये फिल्म ब्लॉकबस्टर साबित हुई थी। बात करें दोस्तों सुपरस्टार दबंग खान यानी सलमान खान सर की फिल्म की कहानी के थोड़ा सा बारे में।
इस फिल्म में सुपरस्टार सलमान खान सुल्तान अली खान का किरदार निभाया है, जबकि अनुष्का शर्मा आरफा अली खान का किरदार निभाया है। वैसे ही रणदीप हुड्डा फतेह सिंह सुल्तान का कोच का किरदार निभाया है। बात करें दोस्तों फिल्म की कहानी के बारे में थोड़ा सा दोस्तों, सुल्तान मूवी का कहानी सुल्तान अली खान सलमान खान एक माध्यम में युवा का पूर्व पहलवान था जो हरियाणा के एक छोटे से शहर में रहता था। आकाश ओबराय अमित साध एक प्रो टेक डाउन एक प्रो टेक डाउन लीग का मालिक रहता है और वह इसे बहुत और इसे बहुत प्रसिद्ध करने के लिए एक भारतीय पहलवान को रखना चाहता है। इसके लिए वह सुल्तान से बात करता है, लेकिन सुल्तान लेकिन सुल्तान साफ साफ मना कर देता है। आकाश आकाश अब उसके पहलवानी छोड़ने के कारण जानने के लिए उसके दोस्त गोविंद अंत शर्मा से बात करता है। उसके बाद गोविंद उसके बाद गोविंद उसे आठ साल पहले की कहानी बताता है, जब सुल्तान को आरफा अनुष्का शर्मा से प्यार हो जाता है, लेकिन आरफा उसे मना कर देती है और सुल्तान इसके बाद कई महीने तक बहुत मेहनत करता है और पहलवानी के पहलवानी के एक मुकाबले में हिस्सा लेता है और इस मुकाबले को जीतने के बाद जल्द ही आरफा और उसकी शादी हो जाती है और वो राष्ट्रीय स्तर पर राष्ट्रीय स्तर का पहलवान बन जाता है। यह सब यह कुछ समय बाद आरफा माँ बनने वाली होती है तो और पहलवानी छोड़ देती है। जिस दिन उसका बच्चा होने वाला होता है उसी दिन वह और मुकाबले में जीत जाता है और जब वापस आता है तो वो पता चलता है कि उसका बच्चा खून उसका बच्चा खून की कमी से का खून की कमी के कारण से मर गया है और उसका खून वो होता है और जो सुल्तान का भी होता है, लेकिन उसके नहीं रहने के कारण कोई और खून देने वाला भी नहीं मिलता। इस कारण आरफा उसे ही इस कारण आरफा उसे ही उस बच्चे के मरने का कारण सोचती है। इसके बाद सुल्तान अकेला वहां रक्त बैंक बनाने के लिए पैसा जमा करने लगता है।
इस बात का पता चलते ही आकाश सुल्तान को बोलता है कि यदि वह लीग में हिस्सा ले लेता है तो उसके, उसे उसका सपना पूरा करने के लिए पूरे पैसे मिल जाएंगे। सुल्तान मान जाता है और उसके साथ और उसके साथ दिल्ली चले जाता है। लेकिन तब उस तब तक उसका शरीर बेढंगा और मोटा रहता है और इसी कारण वह उसे फतेह सिंह फतेह सिंह Randeep Hooda के पास छोड़ देता है, जहां वह कुछ सप्ताह के लिए अभ्यास करता है और पूरी तरह से पूरी तरह से सेहतमंद सेहतमंद होने के बाद पहले ही मुकाबले में सुल्तान जीत जाता है। लेकिन सेमीफाइनल में उसे बहुत बुरी तरह से चोट लग जाती है और वह अस्पताल में भर्ती हो जाता है। डॉक्टर आकाश को कहते हैं कि जब तक वह पूरी तरह से ठीक न हो जाता तो उन्हें लड़ाई नहीं लड़नी चाहिए। इसके बाद आरफा अस्पताल में आ जाती है और उसे इस काम को पूरा करने के लिए बोलती है। सुल्तान दर्द के बाद भी इस प्रतियोगिता को जीत जाता है और सुल्तान और आरफा फिर से एक हो जाते हैं। इसके बाद सुल्तान अपने इनाम के पैसे से एक ब्लड बैंक बनाना बनाता है और इसे कुछ वर्षों के बाद आरफा एक बच्ची को जन्म देती है। फिल्म का संगीत सुल्तान मूवी के संगीत की रचना विशाल शेखर द्वारा किया गया है और जबकि बोल बोल ईश्वर दी कामिल के है और गाने का एल्बम 31 मई 2016 को प्रदर्शित किया गया था। फिल्म में सुपरस्टार सलमान खान सुपरस्टार सलमान खान ने काफ़ी ज़बरदस्त भूमिका निभाई है और सुपरस्टार सलमान खान अनुष्का शर्मा की जोड़ी ये सुल्तान मूवी में काफ़ी ज़बरदस्त दिख रही थी, जो फैंस ने काफ़ी अच्छा किया था। सुपरस्टार सलमान खान ने अपने अभिनय की शुरुआत उन्नीस सौ अट्ठासी में आई फिल्म बीवी हो तो ऐसी से की थी, जहां उन्होंने सहायक कलाकार की भूमिका निभाई थी। बॉलीवुड फिल्म में उनकी पहली प्रमुख भूमिका सूरज आर बड़जात्या की रोमांस फिल्म मैंने प्यार किया उन्नीस सौ नवासी में थी और यह फिल्म भारत में भारत की सर्वाधिक कमाई करने वाली फिल्मों में से एक बन गई। इस फिल्म के लिए उन्हें फिल्मफेयर का सर्वश्रेष्ठ नए अभिनेता का पुरस्कार मिला। वह फिल्मफेयर सर्वश्रेष्ठ अभिनेता के लिए अभिनेता के लिए नामांकन भी प्राप्त किया था।
उन्नीस सौ नब्बे में आई फिल्म खान की केवल एक ही फिल्म रिलीज की गई थी, जिसका नाम था बागी और रिबेल फॉर लव। इसमें दक्षिण भारत की अभिनेत्री नागमा मुख्य भूमिका में थी। यह फिल्म बॉक्स ऑफिस पर सफल रही थी और इसे और इसके बाद वर्ष उन्नीस सौ इक्यानवे में इनके लिए सफल वर्ष साबित हुआ, जब इन्होंने लगातार तीन सफल हिट फिल्मों में मुख्य भूमिका निभाई, जिनमें शामिल है प्रारंभ में ही बॉक्स ऑफिस पर इन फिल्मों का जबरदस्त सफलता के बावजूद उन्नीस सौ बानवे और उन्नीस सौ तिरानवे में रिलीज हुई इनकी तमाम फिल्में सफल रही। उन्नीस सौ छियानवे के बाद दो सफल फिल्मों दी और इनमें से पहली संजय लीला भंसाली की दिशामुक्त शुरुआत और खामोशी द म्यूजिकल थी, जिसे जिसे सह कलाकार के रूप में मनीषा कोइराला, नाना पाटेकर और सीमा विश्वास थी। हालांकि यह फिल्म और यह फिल्म बॉक्स ऑफिस पर सफलता रही और सफलता रही और समीक्षकों द्वारा सराही गई। इनकी अगली सफलता सनी देओल और करिश्मा कपूर के साथ राज कंवर की एक्शन हिट फिल्म जीत से रही थी। उन्नीस सौ संतानवे में इनकी दो फिल्में जुड़वा और औजार रिलीज हुई और पहली वाली फिल्म डेविड धवन के निर्देशक वाली एक हास्य फिल्म थी, जिसमें जन्म के समय बिछुड़ जाने के कारण दोहरी भूमिका निभाई। सूरज आर बड़जात्या के द्वारा निर्देशित दूसरी फिल्म सहयोग करने में रोमांस फिल्म हम आपके हैं कौन में सहायक कलाकार की भूमिका निभाई और सुपरस्टार अभिनेत्री माधुरी दीक्षित के साथ खान ने दो हज़ार खान ने उन्नीस सौ चौदह में चौरानवे में अपनी पहली सफलता का इतिहास पुनः दोहराया। बात करें दोस्तों सुपरस्टार अभिनेत्री अनुष्का शर्मा एक मॉडल और बॉलीवुड फिल्मों की उद्योग बॉलीवुड फिल्मों उद्योग की एक अभिनेत्री है। इन्होंने अपनी अभिनय सफर 2008 में आई प्रसिद्ध हुई फिल्म हिंदी फिल्म रब ने बना दी जोड़ी के साथ शुरुआत की थी, जो कि आदित्य चोपड़ा बनाई गई थी और उसके बाद उन्होंने अपनी सुरती और कक्कड़ द्वारा कक्कड़ द्वारा बनाई गई फिल्म बैंड बाजा बारात 2010 के लिए काफ़ी सराहा गया था। दोनों ही फिल्म ने इन्हें फिल्मफेयर पुरस्कारों में सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का नामांकन दिलाया और सुपरस्टार अभिनेत्री अनुष्का शर्मा ने 11 दिसंबर 2017 को प्रसिद्ध खिलाड़ी क्रिकेटर खिलाड़ी विराट कोहली से शादी की थी।
वैसे ही दोस्तों बात करें इनकी करियर की शुरुआत, इनकी फिल्मी करियर की शुरुआत अनुष्का शर्मा ने अनुष्का शर्मा ने 2010 में 2010 में अनुष्का शर्मा ने यश राज फिल्म के साथ अपनी तीन फिल्मों का सौदा बैंड बाजा बारात के साथ बैंड बाजा बारात के साथ पूजा पूरा किया और जिसे मनीषा शर्मा ने बनाया था। और रणबीर कप रणवीर सिंह इसमें प्रमुख भूमिका में थे और फिल्म को अच्छी समीक्षाएँ मिली और फिल्म सफल रही। अनुष्का शर्मा के अभिनय भी अभिनय की भी तारीफ हुई थी। यह अक्सर नोट किए गए और ये फिल्म अनुष्का के लिए करियर के लिए प्रमुख रही थी क्योंकि इसने क्योंकि इसने उनके काफ़ी पहचान दिलाई थी। सितंबर 2013 में अनुष्का शर्मा ने एक फिल्म शो में रैप पर हिस्सा लिया और दिवंगत फिल्म निर्माता यश चोपड़ा की याद और आयोजित किया था। उन्होंने का उन्होंने कोलकाता में आयोजित उन्होंने वाले और 2015 में इंजीनियर प्रीमियर गीत के लीग के लिए उद्घाटन समारोह में भाग लिया था। बात करें दोस्तों सुपरस्टार अभिनेता रणदीप हुड्डा। रणदीप हुड्डा ये एक भारतीय अभिनेता है जो हिंदी फिल्मों में नजर आते हैं। विद्यार्थी जीवन में ही रणदीप हुड्डा ने अभिनय क्षेत्र में कदम रखा और मेलबर्न ऑस्ट्रेलिया में अपनी शिक्षा पूरी करके हुड्डा भारत वापस आ गए। मॉडल तथा रंगमंच अभिनेता तौर पर कार्य करने लगे और हुड्डा ने अपनी बॉलीवुड करियर की शुरुआत 2001 में मीरा नायर की मानसून में अभिनय किया था। फिल्म से फिल्म से की और हालांकि फिल्म में उनके अपने अच्छे काम के पश्चात भी इन्होंने अगली परियोजना के लिए चार वर्ष तक परीक्षा की और 2005 में रिलीज हुई राम गोपाल वर्मा की फिल्म डी में अपने किरदार के लिए हुड्डा को आलोचकों की प्रशंसा प्राप्त की। डी के बाद हुड्डा ने कई सफल परियोजना के कार्य कार्य किया और अगली सफलता इन्होंने मिलन लुथारिया की कई 2010 की फिल्म वंस अपॉन अ टाइम किरदार निभाया है। वैसे ही रणदीप हुड्डा फतेह सिंह सुल्तान का कोच का किरदार निभाया है। बात करें दोस्तों फिल्म की कहानी के बारे में थोड़ा सा दोस्तों सुल्तान मूवी का कहानी सुल्तान अली खान सलमान खान एक माध्यम युवा का पूर्व पहलवान था जो हरियाणा के एक छोटे से शहर में रहता था।
आकाश ओबराय अमित साध एक प्रो टेक डाउन एक प्रो टेक डाउन लीग का मालिक रहता है और वह इसे बहुत और इसे बहुत प्रसिद्ध करने के लिए एक भारतीय पहलवान को रखना चाहता है। इसके लिए वह सुल्तान से बात करता है, लेकिन सुल्तान लेकिन सुल्तान साफ साफ मना कर देता है। आकाश आकाश अब उसके पहलवानी छोड़ने के कारण जानने के लिए उसके दोस्त गोविंद अंत शर्मा से बात करता है। उसके बाद गोविंद उसके बाद गोविंद उसे आठ साल पहले की कहानी बताता है, जब सुल्तान को आरफा अनुष्का शर्मा से प्यार हो जाता है, लेकिन आरफा उसे मना कर देती है और सुल्तान इसके बाद कई महीने तक बहुत मेहनत करता है और पहलवानी के पहलवानी के एक मुकाबले में हिस्सा लेता है और इस मुकाबले को जीतने के बाद जल्द ही आरफा और उसकी शादी हो जाती है और वो राष्ट्रीय स्तर पर राष्ट्रीय स्तर का पहलवान बन जाता है। यह सब यह कुछ समय बाद आरफा माँ बनने वाली होती है तो और पहलवानी छोड़ देती है। जिस दिन उसका बच्चा होने वाला होता है उसी दिन वह और मुकाबले में जीत जाता है और जब वापस आता है तो वो पता चलता है कि उसका बच्चा खून उसका बच्चा खून की कमी से का खून की कमी के कारण से मर गया है और उसका खून वो होता है और जो सुल्तान का भी होता है, लेकिन उसके नहीं रहने के कारण कोई और खून देने वाला भी नहीं मिलता। इस कारण आरफा उसे ही इस कारण आरफा उसे ही उस बच्चे के मरने का कारण सोचती है। इसके बाद सुल्तान अकेला वहां रक्त बैंक बनाने के लिए पैसा जमा करने लगता है। इस बात का पता चलते ही आकाश सुल्तान को बोलता है कि यदि वह लीग में हिस्सा ले लेता है तो उसके उसे उसका सपना पूरा करने के लिए पूरे पैसे मिल जाएंगे। सुल्तान मान जाता है और उसके साथ और उसके साथ दिल्ली चले जाता है, लेकिन तब उस तब तक उसका शरीर बेढंगा और मोटा रहता है और इसी कारण वह उसे फतेह सिंह फतेह सिंह Randeep Hooda के पास छोड़ देता है, जहां वह कुछ सप्ताह के लिए अभ्यास करता है और पूरी तरह से
पूरी तरह से सहमतन सहमतन होने के बाद पहले ही मुकाबले में सुल्तान जीत जाता है, लेकिन सेमीफाइनल में उसे बहुत बुरी तरह से चोट लग जाती है और वह अस्पताल में भर्ती हो जाता है। डॉक्टर आकाश को कहते हैं कि जब तक वह पूरी तरह से ठीक न हो जाता तो उन्हें लड़ाई नहीं लड़नी चाहिए। इसके बाद आरफा अस्पताल में आ जाती है और उसे इस काम को पूरा करने के लिए बोलती है। सुल्तान दर्द के बाद भी इस प्रतियोगिता को जीत जाता है और सुल्तान और आरफा फिर से एक हो जाते हैं। इसके बाद सुल्तान अपने इनाम के पैसे से एक ब्लड बैंक बनाना, बनाता है और इसे कुछ वर्षों के बाद आरफा एक बच्ची को जन्म देती है। फिल्म का संगीत सुल्तान मूवी के संगीत की रचना विशाल शेखर द्वारा किया गया है और जबकि बोल बोल ईश्वर कामिल के है और गाने का एल्बम 31 मई 2016 को प्रदर्शित किया गया था। फिल्म में सुपरस्टार सलमान खान सुपरस्टार सलमान खान ने काफ़ी ज़बरदस्त भूमिका निभाई है और सुपरस्टार सलमान खान अनुष्का शर्मा की जोड़ी ये सुल्तान मूवी में काफ़ी ज़बरदस्त दिख रही थी, जो फैंस ने काफ़ी अच्छा किया था। सुपरस्टार सलमान खान ने अपने अभिनय की शुरुआत उन्नीस सौ अट्ठासी में आई फिल्म बीवी हो तो ऐसी से की थी, जहां उन्होंने सहायक कलाकार की भूमिका निभाई थी। बॉलीवुड फिल्म में उनकी पहली प्रमुख भूमिका सूरज आर बड़जात्या की रोमांस फिल्म मैंने प्यार किया उन्नीस सौ नवासी में थी और यह फिल्म भारत में भारत की सर्वाधिक कमाई करने वाली फिल्मों में से एक बन गई। इस फिल्म के लिए उन्हें फिल्मफेयर का सर्वश्रेष्ठ नए अभिनेता का पुरस्कार मिला। वह फिल्मफेयर सर्वश्रेष्ठ अभिनेता के लिए अभिनेता के लिए नामांकन भी प्राप्त किया था। उन्नीस सौ नब्बे में आई फिल्म खान की केवल एक ही फिल्म रिलीज की गई थी, जिसका नाम था बागी और रिबेल फॉर लव। इसमें दक्षिण भारत की अभिनेत्री नागमा मुख्य भूमिका में थी। यह फिल्म बॉक्स ऑफिस पर सफल रही थी और इसे और इसके बाद वर्ष उन्नीस सौ इक्यानवे में इनके लिए सफल वर्ष साबित हुआ, जब इन्होंने लगातार तीन सफल हिट फिल्मों में मुख्य भूमिका निभाई, जिनमें शामिल है प्रारंभ में ही बॉक्स ऑफिस पर इन फिल्मों का जबरदस्त सफलता के बावजूद उन्नीस सौ बानवे और उन्नीस सौ तिरानवे में रिलीज हुई इनकी तमाम फिल्में सफल रही।
उन्नीस सौ छियानवे के बाद दो सफल फिल्मों दी और इनमें से पहली संजय लीला भंसाली की दिशामुक्त शुरुआत और खामोशी द म्यूजिकल थी, जिसे जिसे सह कलाकार के रूप में मनीषा कोइराला, नाना पाटेकर और सीमा विश्वास थी। हालांकि यह फिल्म और यह फिल्म बॉक्स ऑफिस पर सफलता रही और सफलता रही और समीक्षकों द्वारा सराही गई। इनकी अगली सफलता सनी देओल और करिश्मा कपूर के साथ राज कंवर की एक्शन हिट फिल्म जीत से रही थी। उन्नीस सौ संतानवे में इनकी दो फिल्में जुड़वा और औजार रिलीज हुई और पहली वाली फिल्म डेविड धवन के निर्देशक वाली एक हास्य फिल्म थी, जिसमें जन्म के समय बिछुड़ जाने के कारण दोहरी भूमिका निभाई। सूरज आर बड़जात्या के द्वारा निर्देशित दूसरी फिल्म सहयोग करने में रोमांस फिल्म हम आपके हैं कौन में सहायक कलाकार की भूमिका निभाई और सुपरस्टार अभिनेत्री माधुरी दीक्षित के साथ खान ने 2000 खान ने उन्नीस सौ चौदह में चौरानवे में अपनी पहली सफलता का इतिहास पुनः दोहराया। बात करें दोस्तों सुपरस्टार अभिनेत्री अनुष्का शर्मा एक मॉडल और बॉलीवुड फिल्मों की उद्योग बॉलीवुड फिल्मों उद्योग की एक अभिनेत्री है। इन्होंने अपनी अभिनय सफर 2008 में आई प्रसिद्ध हुई फिल्म हिंदी फिल्म रब ने बना दी जोड़ी के साथ शुरुआत की थी, जो कि आदित्य चोपड़ा बनाई गई थी और उसके बाद उन्होंने अपनी सुरती और कक्कड़ द्वारा कक्कड़ द्वारा बनाई गई फिल्म बैंड बाजा बारात 2010 के लिए काफ़ी सराहा गया था। दोनों ही फिल्म ने इन्हें फिल्मफेयर पुरस्कारों में सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का नामांकन दिलाया और सुपरस्टार अभिनेत्री अनुष्का शर्मा ने 11 दिसंबर 2017 को प्रसिद्ध खिलाड़ी क्रिकेटर खिलाड़ी विराट कोहली से शादी की थी। वैसे ही दोस्तों बात करें इनकी करियर की शुरुआत, इनकी फिल्मी करियर की शुरुआत अनुष्का शर्मा ने अनुष्का शर्मा ने 2010 में 2010 में अनुष्का शर्मा ने यश राज फिल्म के साथ अपनी तीन फिल्मों का सौदा बैंड बाजा बारात के साथ बैंड बाजा बारात के साथ पूजा पूरा किया और जिसे मनीषा शर्मा ने बनाया था और रणबीर कप रणवीर सिंह इसमें प्रमुख भूमिका में थे और फिल्म को अच्छी समीक्षाएं मिली और फिल्म सफल रही। अनुष्का शर्मा के अभिनय भी अभिनय की भी तारीफ हुई थी। यह अक्सर नोट किए गए और ये फिल्म अनुष्का के लिए करियर के लिए प्रमुख रही थी, क्योंकि इसने क्योंकि इसने उनके काफ़ी पहचान दिलाई थी।
सितंबर 2013 में अनुष्का शर्मा ने एक फिल्म शो में रैप पर हिस्सा लिया और दिवंगत फिल्म निर्माता यश चोपड़ा की याद और आयोजित किया था। उन्होंने का उन्होंने कोलकाता में आयोजित उन्होंने वाले और 2015 में इंजीनियर प्रीमियर गीत के लीग के लिए उद्घाटन समारोह में भाग लिया था। बात करें दोस्तों सुपरस्टार अभिनेता रणदीप हुड्डा। रणदीप हुड्डा ये एक भारतीय अभिनेता है जो हिंदी फिल्मों में नजर आते हैं। विद्यार्थी जीवन में ही रणदीप हुड्डा ने अभिनय क्षेत्र में कदम रखा और मेलबर्न ऑस्ट्रेलियन में अपनी शिक्षा पूरी करके हुड्डा भारत वापस आ गए। मॉडल तथा रंगमंच अभिनेता तौर पर कार्य करने लगे और हुड्डा ने अपनी बॉलीवुड करियर की शुरुआत 2001 में मीर नायर की मानसून में अभिनय किया था। फिल्म से फिल्म से की और हालांकि फिल्म में उनके अपने अच्छे काम के पश्चात भी इन्होंने अगली परियोजना के लिए चार वर्ष तक परीक्षा की और 2005 में रिलीज हुई राम गोपाल वर्मा की फिल्म डी में अपने रिलीज किया गया था। बात करें दोस्तों इस फिल्म की budget in box office collection के बारे में। इस फिल्म को बनाने में बजट 140 करोड़ के आसपास बजट लगी थी और इस फिल्म ने कुल कारोबार यानी वर्ल्ड वाइड कलेक्शन छः सौ तेईस पॉइंट तैंतीस करोड़ का कलेक्शन किया था। ये फिल्म कमाई के मामले में काफ़ी अच्छा प्रदर्शन किया था और ये फिल्म ब्लॉकबस्टर साबित हुई थी। बात करें दोस्तों सुपरस्टार दबंग खान यानी सलमान खान सर की फिल्म की कहानी के थोड़ा सा बारे में। इस फिल्म में सुपरस्टार सलमान खान सुल्तान अली खान का किरदार निभाया है, जबकि अनुष्का शर्मा आरफा अली खान का किरदार निभाया है। वैसे ही रणदीप हुड्डा फतेह सिंह सुल्तान का कोच का किरदार निभाया है। बात करें दोस्तों फिल्म की कहानी के बारे में थोड़ा सा दोस्तों सुल्तान मूवी का कहानी सुल्तान अली खान सलमान खान एक मध्यम युवा का पूर्व पहलवान था जो हरियाणा के एक छोटे से शहर में रहता था। आकाश ओबराय अमित साध एक प्रो टेक डाउन एक प्रो टेक डाउन लीग का मालिक रहता है और वह इसे बहुत प्रसिद्ध और इसे बहुत प्रसिद्ध करने के लिए एक भारतीय पहलवान को रखना चाहता है। इसके लिए वह सुल्तान से बात करता है, लेकिन सुल्तान लेकिन सुल्तान साफ साफ मना कर देता है।
आकाश आकाश अब उसके पहलवानी छोड़ने के कारण जानने के लिए उसके दोस्त गोविंद अंत शर्मा से बात करता है। उसके बाद गोविंद उसके बाद गोविंद उसे आठ साल पहले की कहानी बताता है जब सुल्तान को आरफा अनुष्का शर्मा से प्यार हो जाता है, लेकिन आरफा उसे मना कर देती है और सुल्तान इसके बाद कई महीने तक बहुत मेहनत करता है और पहलवानी के पहलवानी के एक मुकाबले में हिस्सा लेता है और इस मुकाबले को जीतने के बाद जल्द ही आरफा और उसकी शादी हो जाती है और वो राष्ट्रीय स्तर पर राष्ट्रीय स्तर का पहलवान बन जाता है। यह सब यह कुछ समय बाद आरफा माँ बनने वाली होती है तो और पहलवानी छोड़ देती है। जिस दिन उसका बच्चा होने वाला होता है उसी दिन वह और मुकाबले में जीत जाता है और जब वापस आता है तो वो पता चलता है कि उसका बच्चा खून उसका बच्चा खून की कमी से का खून की कमी के कारण से मर गया है और उसका खून वो होता है और जो सुल्तान का भी होता है, लेकिन उसके नहीं रहने के कारण कोई और खून देने वाला भी नहीं मिलता। इस कारण आरफा उसे ही इस कारण आरफा उसे ही उस बच्चे के मरने का कारण सोचती है। इसके बाद सुल्तान अकेला वहां रक्त बैंक बनाने के लिए पैसा जमा करने लगता है। इस बात का पता चलते ही आकाश सुल्तान को बोलता है कि यदि वह लीग में हिस्सा ले लेता है तो उसके उसे उसका सपना पूरा करने के लिए पूरे पैसे मिल जाएंगे। सुल्तान मान जाता है और उसके साथ और उसके साथ दिल्ली चले जाता है, लेकिन तब उस तब तक उसका शरीर बेढंगा और मोटा रहता है और इसी कारण वह उसे फतेह सिंह फतेह सिंह Randeep Hooda के पास छोड़ देता है, जहां वह कुछ सप्ताह के लिए अभ्यास करता है और पूरी तरह से पूरी तरह से सेहतमंद सेहतमंद होने के बाद पहले ही मुकाबले में सुल्तान जीत जाता है, लेकिन सेमीफाइनल में उसे बहुत बुरी तरह से चोट लग जाती है और वह अस्पताल में भर्ती हो जाता है।
डॉक्टर आकाश को कहते हैं कि जब तक वह पूरी तरह से ठीक न हो जाता तो उन्हें लड़ाई नहीं लड़नी चाहिए। इसके बाद आरफा अस्पताल में आ जाती है और उसे इस काम को पूरा करने के लिए बोलती है। सुल्तान दर्द के बाद भी इस प्रतियोगिता को जीत जाता है और सुल्तान और आरफा फिर से एक हो जाते हैं। इसके बाद सुल्तान अपने इनाम के पैसे से एक ब्लड बैंक बनाना, बनाता है और इसे कुछ वर्षों के बाद आरफा एक बच्ची को जन्म देती है। फिल्म का संगीत सुल्तान मूवी के संगीत की रचना विशाल शेखर द्वारा किया गया है और जबकि बोल बोल ईश्वर कामिल के है और गाने का एल्बम 31 मई 2016 को प्रदर्शित किया गया था। फिल्म में सुपरस्टार सलमान खान सुपरस्टार सलमान खान ने काफ़ी ज़बरदस्त भूमिका निभाई है और सुपरस्टार सलमान खान अनुष्का शर्मा की जोड़ी ये सुल्तान मूवी में काफ़ी ज़बरदस्त दिख रही थी, जो फैंस ने काफ़ी अच्छा किया था। सुपरस्टार सलमान खान ने अपने अभिनय की शुरुआत उन्नीस सौ अट्ठासी में आई फिल्म बीवी हो तो ऐसी से की थी, जहां उन्होंने सहायक कलाकार की भूमिका निभाई थी। बॉलीवुड फिल्म में उनकी पहली प्रमुख भूमिका सूरज आर बड़जात्या की रोमांस फिल्म मैंने प्यार किया उन्नीस सौ नवासी में थी और यह फिल्म भारत में भारत की सर्वाधिक कमाई करने वाली फिल्मों में से एक बन गई। इस फिल्म के लिए उन्हें फिल्मफेयर का सर्वश्रेष्ठ नए अभिनेता का पुरस्कार मिला। वह फिल्मफेयर सर्वश्रेष्ठ अभिनेता के लिए अभिनेता के लिए नामांकन भी प्राप्त किया था। उन्नीस सौ नब्बे में आई फिल्म खान की केवल एक ही फिल्म रिलीज की गई थी, जिसका नाम था बागी और रिबेल फॉर लव। इसमें दक्षिण भारत की अभिनेत्री नागमा मुख्य भूमिका में थी। यह फिल्म बॉक्स ऑफिस पर सफल रही थी और इसे और इसके बाद वर्ष उन्नीस सौ इक्यानवे में इनके लिए सफल वर्ष साबित हुआ, जब इन्होंने लगातार तीन सफल हिट फिल्मों में मुख्य भूमिका निभाई, जिनमें शामिल है प्रारंभ में ही बॉक्स ऑफिस पर इन फिल्मों का जबरदस्त सफलता के बावजूद उन्नीस सौ बानवे और उन्नीस सौ तिरानवे में रिलीज हुई इनकी तमाम फिल्में सफल रही। उन्नीस सौ छियानवे के बाद दो सफल फिल्मों दी और इनमें से पहली संजय लीला भंसाली की दिशामुक्त शुरुआत और खामोशी द म्यूजिकल थी, जिसे जिसे सह कलाकार के रूप में मनीषा कोइराला, नाना पाटेकर और सीमा विश्वास थी। हालांकि यह फिल्म और यह फिल्म बॉक्स ऑफिस पर सफलता रही और सफलता रही और समीक्षकों द्वारा सराही गई।
इनकी अगली सफलता सनी देओल और करिश्मा कपूर के साथ राज कंवर की एक्शन हिट फिल्म जीत से रही थी। उन्नीस सौ संतानवे में इनकी दो फिल्में जुड़वा और औजार रिलीज हुई और पहली वाली फिल्म डेविड धवन के निर्देशक वाली एक हास्य फिल्म थी, जिसमें जन्म के समय बिछुड़ जाने के कारण दोहरी भूमिका निभाई। सूरज आर बड़जात्या के द्वारा निर्देशित दूसरी फिल्म सहयोग करने में रोमांस फिल्म हम आपके हैं कौन में सहायक कलाकार की भूमिका निभाई और सुपरस्टार अभिनेत्री माधुरी दीक्षित के साथ खान ने दो हज़ार खान ने उन्नीस सौ चौदह में चौरानवे में अपनी पहली सफलता का इतिहास पुनः दोहराया। बात करें दोस्तों सुपरस्टार अभिनेत्री अनुष्का शर्मा एक मॉडल और बॉलीवुड फिल्मों की उद्योग बॉलीवुड फिल्मों उद्योग की एक अभिनेत्री है। इन्होंने अपनी अभिनय सफर 2008 में आई प्रसिद्ध हुई फिल्म हिंदी फिल्म रब ने बना दी जोड़ी के साथ शुरुआत की थी, जो कि आदित्य चोपड़ा बनाई गई थी और उसके बाद उन्होंने अपनी सुरती और कक्कड़ द्वारा कक्कड़ द्वारा बनाई गई फिल्म बैंड बाजा बारात 2010 के लिए काफ़ी सराहा गया था। दोनों ही फिल्म ने इन्हें फिल्मफेयर पुरस्कारों में सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का नामांकन दिलाया और सुपरस्टार अभिनेत्री अनुष्का शर्मा ने 11 दिसंबर 2017 को प्रसिद्ध खिलाड़ी क्रिकेटर खिलाड़ी विराट कोहली से शादी की थी। वैसे ही दोस्तों बात करें इनकी करियर की शुरुआत, इनकी फिल्मी करियर की शुरुआत अनुष्का शर्मा ने अनुष्का शर्मा ने 2010 में 2010 में अनुष्का शर्मा ने यश राज फिल्म के साथ अपनी तीन फिल्मों का सौदा बैंड बाजा बारात के साथ बैंड बाजा बारात के साथ पूजा पूरा किया और जिसे मनीषा शर्मा ने बनाया था और रणबीर कप रणवीर सिंह इसमें प्रमुख भूमिका में थे और फिल्म को अच्छी समीक्षाएँ मिली और फिल्म सफल रही। अनुष्का शर्मा के अभिनय भी अभिनय की भी तारीफ हुई थी। यह अक्सर नोट किए गए और ये फिल्म अनुष्का के लिए करियर के लिए प्रमुख रही थी, क्योंकि इसने क्योंकि इसने उनके काफ़ी पहचान दिलाई थी।
सितंबर 2013 में अनुष्का शर्मा ने एक फिल्म शो में रैप पर हिस्सा लिया और दिवंगत फिल्म निर्माता यश चोपड़ा की याद और आयोजित किया था। उन्होंने का उन्होंने कोलकाता में आयोजित उन्होंने वाले और 2015 में इंजीनियर प्रीमियर गीत के लीग के लिए उद्घाटन समारोह में भाग लिया था। बात करें दोस्तों सुपरस्टार अभिनेता रणदीप हुड्डा। रणदीप हुड्डा ये एक भारतीय अभिनेता है जो हिंदी फिल्मों में नजर आते हैं। विद्यार्थी जीवन में ही रणदीप हुड्डा ने अभिनय क्षेत्र में कदम रखा और मेलबर्न ऑस्ट्रेलियन में अपनी शिक्षा पूरी करके हुड्डा भारत वापस आ गए। मॉडल तथा रंगमंच अभिनेता तौर पर कार्य करने लगे और हुड्डा ने अपनी बॉलीवुड करियर की शुरुआत 2001 में मीर नायर की मानसून में अभिनय किया था। फिल्म से फिल्म से की और हालांकि फिल्म में उनके अपने अच्छे काम के पश्चात भी इन्होंने अगली परियोजना के लिए चार वर्ष तक परीक्षा की और 2005 में रिलीज हुई राम गोपाल वर्मा की फिल्म डी में अपने किरदार के लिए हुड्डा को आलोचकों की प्रशंसा प्राप्त की। डी के बाद हुड्डा ने कई सफल परियोजना के कार्य कार्य किया और अगली सफलता इन्होंने मिलन लुथारिया की कई 2010 की film once upon a time Anushka Sharma Arfa Ali Khan का किरदार निभाया है। वैसे ही रणदीप हुड्डा फतेह सिंह सुल्तान का कोच का किरदार निभाया है। बात करें दोस्तों फिल्म की कहानी के बारे में थोड़ा सा दोस्तों सुल्तान मूवी का कहानी सुल्तान अली खान सलमान खान एक माध्यम में युवा का पूर्व पहलवान था जो हरियाणा के एक छोटे से शहर में रहता था। आकाश ओबराय अमित साध एक प्रो टेक डाउन एक प्रो टेक डाउन लीग का मालिक रहता है और वह इसे बहुत और इसे बहुत प्रसिद्ध करने के लिए एक भारतीय पहलवान को रखना चाहता है। इसके लिए वह सुल्तान से बात करता है, लेकिन सुल्तान लेकिन सुल्तान साफ साफ मना कर देता है। आकाश आकाश अब उसके पहलवानी छोड़ने के कारण जानने के लिए उसके दोस्त गोविंद अंत शर्मा से बात करता है।
उसके बाद गोविंद उसके बाद गोविंद उसे आठ साल पहले की कहानी बताता है जब सुल्तान को आरफा अनुष्का शर्मा से प्यार हो जाता है, लेकिन आरफा उसे मना कर देती है और सुल्तान इसके बाद कई महीने तक बहुत मेहनत करता है और पहलवानी के पहलवानी के एक मुकाबले में हिस्सा लेता है और इस मुकाबले को जीतने के बाद जल्द ही आरफा और उसकी शादी हो जाती है और वो राष्ट्रीय स्तर पर राष्ट्रीय स्तर का पहलवान बन जाता है। यह सब यह कुछ समय बाद आरफा माँ बनने वाली होती है तो और पहलवानी छोड़ देती है। जिस दिन उसका बच्चा होने वाला होता है उसी दिन वह और मुकाबले में जीत जाता है और जब वापस आता है तो वो पता चलता है कि उसका बच्चा खून उसका बच्चा खून की कमी से का खून की कमी के कारण से मर गया है और उसका खून वो होता है और जो सुल्तान का भी होता है, लेकिन उसके नहीं रहने के कारण कोई और खून देने वाला भी नहीं मिलता। इस कारण आरफा उसे ही इस कारण आरफा उसे ही उस बच्चे के मरने का कारण सोचती है। इसके बाद सुल्तान अकेला वहां रक्त बैंक बनाने के लिए पैसा जमा करने लगता है। इस बात का पता चलते ही आकाश सुल्तान को बोलता है कि यदि वह लीग में हिस्सा ले लेता है तो उसके उसे उसका सपना पूरा करने के लिए पूरे पैसे मिल जाएंगे। सुल्तान मान जाता है और उसके साथ और उसके साथ दिल्ली चले जाता है, लेकिन तब उस तब तक उसका शरीर बेढंगा और मोटा रहता है और इसी कारण वह उसे फतेह सिंह फतेह सिंह Randeep Hooda के पास छोड़ देता है, जहां वह कुछ सप्ताह के लिए अभ्यास करता है और पूरी तरह से पूरी तरह से सेहतमंद सेहतमंद होने के बाद पहले ही मुकाबले में सुल्तान जीत जाता है, लेकिन सेमीफाइनल में उसे बहुत बुरी तरह से चोट लग जाती है और वह अस्पताल में भर्ती हो जाता है। डॉक्टर आकाश को कहते हैं कि जब तक वह पूरी तरह से ठीक न हो जाता तो उन्हें लड़ाई नहीं लड़नी चाहिए। इसके बाद आरफा अस्पताल में आ जाती है और उसे इस काम को पूरा करने के लिए बोलती है। सुल्तान दर्द के बाद भी इस प्रतियोगिता को जीत जाता है और सुल्तान और आरफा फिर से एक हो जाते हैं।
इसके बाद सुल्तान अपने इनाम के पैसे से एक ब्लड बैंक बनाना, बनाता है और इसे कुछ वर्षों के बाद आरफा एक बच्ची को जन्म देती है। फिल्म का संगीत सुल्तान मूवी के संगीत की रचना विशाल शेखर द्वारा किया गया है और जबकि बोल बोल ईश्वर दी कामिल के है और गाने का एल्बम 31 मई 2016 को प्रदर्शित किया गया था। फिल्म में सुपरस्टार सलमान खान सुपरस्टार सलमान खान ने काफ़ी ज़बरदस्त भूमिका निभाई है और सुपरस्टार सलमान खान अनुष्का शर्मा की जोड़ी ये सुल्तान मूवी में काफ़ी ज़बरदस्त दिख रही थी, जो फैंस ने काफ़ी अच्छा किया था। सुपरस्टार सलमान खान ने अपने अभिनय की शुरुआत उन्नीस सौ अट्ठासी में आई फिल्म बीवी हो तो ऐसी से की थी, जहां उन्होंने सहायक कलाकार की भूमिका निभाई थी। बॉलीवुड फिल्म में उनकी पहली प्रमुख भूमिका सूरज आर बड़जात्या की रोमांस फिल्म मैंने प्यार किया उन्नीस सौ नवासी में थी और यह फिल्म भारत में भारत की सर्वाधिक कमाई करने वाली फिल्मों में से एक बन गई। इस फिल्म के लिए उन्हें फिल्मफेयर का सर्वश्रेष्ठ नए अभिनेता का पुरस्कार मिला। वह फिल्मफेयर सर्वश्रेष्ठ अभिनेता के लिए अभिनेता के लिए नामांकन भी प्राप्त किया था। उन्नीस सौ नब्बे में आई फिल्म खान की केवल एक ही फिल्म रिलीज की गई थी, जिसका नाम था बागी और रिबेल फॉर लव। इसमें दक्षिण भारत की अभिनेत्री नागमा मुख्य भूमिका में थी। यह फिल्म बॉक्स ऑफिस पर सफल रही थी और इसे और इसके बाद वर्ष उन्नीस सौ इक्यानवे में इनके लिए सफल वर्ष साबित हुआ, जब इन्होंने लगातार तीन सफल हिट फिल्मों में मुख्य भूमिका निभाई, जिनमें शामिल है प्रारंभ में ही बॉक्स ऑफिस पर इन फिल्मों का जबरदस्त सफलता के बावजूद उन्नीस सौ बानवे और उन्नीस सौ तिरानवे में रिलीज हुई इनकी तमाम फिल्में सफल रही। उन्नीस सौ छियानवे के बाद दो सफल फिल्मों दी और इनमें से पहली संजय लीला भंसाली की दिशामुक्त शुरुआत और खामोशी द म्यूजिकल थी, जिसे जिसे सह कलाकार के रूप में मनीषा कोइराला, नाना पाटेकर और सीमा विश्वास थी। हालांकि यह फिल्म और यह फिल्म बॉक्स ऑफिस पर सफलता रही और सफलता रही और समीक्षकों द्वारा सराही गई। इनकी अगली सफलता सनी देओल और करिश्मा कपूर के साथ राज कंवर की एक्शन हिट फिल्म जीत से रही थी।
उन्नीस सौ संतानवे में इनकी दो फ़िल्में जुड़वा और औज़ार रिलीज़ हुई और पहली वाली फ़िल्म डेविड धवन के निर्देशक वाली एक हास्य फ़िल्म थी, जिसमें जन्म के समय बिछुड़ जाने के कारण दोहरी भूमिका निभाई। सूरज आर बड़जात्या के द्वारा निर्देशित दूसरी फ़िल्म सहयोग करने में रोमांस फ़िल्म हम आपके हैं कौन में सहायक कलाकार की भूमिका निभाई और सुपरस्टार अभिनेत्री माधुरी दीक्षित के साथ खान ने 2000 खान ने उन्नीस सौ चौदह में, चौरानवे में अपनी पहली सफलता का इतिहास पुनः दोहराया। बात करें दोस्तों, सुपरस्टार अभिनेत्री अनुष्का शर्मा एक मॉडल और बॉलीवुड फ़िल्मों की उद्योग, बॉलीवुड फ़िल्मों उद्योग की एक अभिनेत्री है। इन्होंने अपनी अभिनय सफ़र 2008 में आई प्रसिद्ध हुई फ़िल्म, हिंदी फ़िल्म रब ने बना दी जोड़ी के साथ शुरुआत की थी, जो कि आदित्य चोपड़ा बनाई गई थी और उसके बाद उन्होंने अपनी सुरती और कक्कड़ द्वारा कक्कड़ द्वारा बनाई गई फ़िल्म बैंड बाजा बारात 2010 के लिए काफ़ी सराहा गया था। दोनों ही फ़िल्म ने इन्हें फिल्मफेयर पुरस्कारों में सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का नामांकन दिलाया और सुपरस्टार अभिनेत्री अनुष्का शर्मा ने 11 दिसंबर 2017 को प्रसिद्ध खिलाड़ी क्रिकेटर खिलाड़ी विराट कोहली से शादी की थी। वैसे ही दोस्तों बात करें इनकी करियर की शुरुआत, इनकी फिल्मी करियर की शुरुआत अनुष्का शर्मा ने अनुष्का शर्मा ने 2010 में 2010 में अनुष्का शर्मा ने यश राज फिल्म के साथ अपनी तीन फ़िल्मों का सौदा बैंड बाजा बारात के साथ बैंड बाजा बारात के साथ पूजा पूरा किया और जिसे मनीषा शर्मा ने बनाया था। और रणबीर कप रणवीर सिंह इसमें प्रमुख भूमिका में थे और फ़िल्म को अच्छी समीक्षकों मिली और फ़िल्म सफल रही। अनुष्का शर्मा के अभिनय भी अभिनय की भी तारीफ़ हुई थी। यह अक्सर नोट किए गए और ये फ़िल्म अनुष्का के लिए करियर के लिए प्रमुख रही थी, क्योंकि इसने क्योंकि इसने उनके काफ़ी पहचान दिलाई थी। सितंबर 2013 में अनुष्का शर्मा ने एक फ़िल्म शो में रैप पर हिस्सा लिया और दिवंगत फ़िल्म निर्माता यश चोपड़ा की याद और आयोजित किया था। उन्होंने का, उन्होंने कोलकाता में आयोजित उन्होंने वाले और 2015 में इंजीनियर प्रीमियर गीत के लीग के लिए उद्घाटन समारोह में भाग लिया था। बात करें दोस्तों सुपरस्टार अभिनेता रणदीप हुड्डा। रणदीप हुड्डा ये एक भारतीय अभिनेता है जो हिंदी फिल्मों में नजर आते हैं। विद्यार्थी जीवन में ही रणदीप हुड्डा ने अभिनय क्षेत्र में कदम रखा और मेलबर्न ऑस्ट्रेलियन में अपनी शिक्षा पूरी करके हुड्डा भारत वापस आ गए। मॉडल तथा रंगमंच अभिनेता तौर पर कार्य करने लगे और हुड्डा ने अपनी बॉलीवुड करियर की शुरुआत 2001 में मीर नायर की मानसून में अभिनय किया था। फिल्म से फिल्म से की और हालांकि फिल्म में उनके अपने अच्छे काम के पश्चात भी इन्होंने अगली परियोजना के लिए चार वर्ष तक परीक्षा की और 2005 में रिलीज हुई राम गोपाल वर्मा की फिल्म डी में अपने किरदार के लिए हुड्डा को आलोचकों की प्रशंसा प्राप्त की। डी के बाद हुड्डा ने कई सफल परियोजना के कार्य कार्य किया और अगली सफलता इन्होंने मिलान था, जो हरियाणा के एक छोटे से शहर में रहता था। आकाश ओबराय अमित साध एक प्रोटेक डाउन एक प्रोटेक डाउन लीग का मालिक रहता है और वह इसे बहुत और इसे बहुत प्रसिद्ध करने के लिए एक भारतीय पहलवान को रखना चाहता है। इसके लिए वह सुल्तान से बात करता है, लेकिन सुल्तान लेकिन सुल्तान साफ साफ मना कर देता है। आकाश आकाश अब उसके पहलवानी छोड़ने के कारण जानने के लिए उसके दोस्त गोविंद अंत शर्मा से बात करता है। उसके बाद गोविंद उसके बाद गोविंद उसे आठ साल पहले की कहानी बताता है, जब सुल्तान को आरफा अनुष्का शर्मा से प्यार हो जाता है, लेकिन आरफा उसे मना कर देती है और सुल्तान इसके बाद कई महीने तक बहुत मेहनत करता है और पहलवानी के पहलवानी के एक मुकाबले में हिस्सा लेता है और इस मुकाबले को जीतने के बाद जल्द ही आरफा और उसकी शादी हो जाती है और वो राष्ट्रीय स्तर पर राष्ट्रीय स्तर का पहलवान बन जाता है। यह सब यह कुछ समय बाद आरफा माँ बनने वाली होती है तो और पहलवानी छोड़ देती है।
जिस दिन उसका बच्चा होने वाला होता है उसी दिन वह और मुकाबले में जीत जाता है और जब वापस आता है तो वो पता चलता है कि उसका बच्चा खून उसका बच्चा खून की कमी से का खून की कमी के कारण से मर गया है और उसका खून वो होता है और जो सुल्तान का भी होता है, लेकिन उसके नहीं रहने के कारण कोई और खून देने वाला भी नहीं मिलता। इस कारण आरफा उसे ही इस कारण आरफा उसे ही उस बच्चे के मरने का कारण सोचती है। इसके बाद सुल्तान अकेला वहां रक्त बैंक बनाने के लिए पैसा जमा करने लगता है। इस बात का पता चलते ही आकाश सुल्तान को बोलता है कि यदि वह लीग में हिस्सा ले लेता है तो उसके उसे उसका सपना पूरा करने के लिए पूरे पैसे मिल जाएंगे। सुल्तान मान जाता है और उसके साथ और उसके साथ दिल्ली चले जाता है, लेकिन तब उस तब तक उसका शरीर बेढंगा और मोटा रहता है और इसी कारण वह उसे फतेह सिंह फतेह सिंह Randeep Hooda के पास छोड़ देता है, जहां वह कुछ सप्ताह के लिए अभ्यास करता है और पूरी तरह से पूरी तरह से सहमतन सहमतन होने के बाद पहले ही मुकाबले में सुल्तान जीत जाता है, लेकिन सेमीफाइनल में उसे बहुत बुरी तरह से चोट लग जाती है और वह अस्पताल में भर्ती हो जाता है। डॉक्टर आकाश को कहते हैं कि जब तक वह पूरी तरह से ठीक न हो जाता तो उन्हें लड़ाई नहीं लड़नी चाहिए। इसके बाद आरफा अस्पताल में आ जाती है और उसे इस काम को पूरा करने के लिए बोलती है। सुल्तान दर्द के बाद भी इस प्रतियोगिता को जीत जाता है और सुल्तान और आरफा फिर से एक हो जाते हैं। इसके बाद सुल्तान अपने इनाम के पैसे से एक ब्लड बैंक बनाना बनाता है और इसे कुछ वर्षों के बाद आरफा एक बच्ची को जन्म देती है। फिल्म का संगीत सुल्तान मूवी के संगीत की रचना विशाल शेखर द्वारा किया गया है और जबकि बोल बोल ईश्वर कामिल के है और गाने का एल्बम 31 मई 2016 को प्रदर्शित किया गया था।
फिल्म में सुपरस्टार सलमान खान सुपरस्टार सलमान खान ने काफ़ी ज़बरदस्त भूमिका निभाई है और सुपरस्टार सलमान खान अनुष्का शर्मा की जोड़ी ये सुल्तान मूवी में काफ़ी ज़बरदस्त दिख रही थी, जो फैंस ने काफ़ी अच्छा किया था। सुपरस्टार सलमान खान ने अपने अभिनय की शुरुआत उन्नीस सौ अट्ठासी में आई फिल्म बीवी हो तो ऐसी से की थी, जहां उन्होंने सहायक कलाकार की भूमिका निभाई थी। बॉलीवुड फिल्म में उनकी पहली प्रमुख भूमिका सूरज आर बड़जात्या की रोमांस फिल्म मैंने प्यार किया उन्नीस सौ नवासी में थी और यह फिल्म भारत में भारत की सर्वाधिक कमाई करने वाली फिल्मों में से एक बन गई। इस फिल्म के लिए उन्हें फिल्मफेयर का सर्वश्रेष्ठ नए अभिनेता का पुरस्कार मिला। वह फिल्मफेयर सर्वश्रेष्ठ अभिनेता के लिए अभिनेता के लिए नामांकन भी प्राप्त किया था। उन्नीस सौ नब्बे में आई फिल्म खान की केवल एक ही फिल्म रिलीज की गई थी, जिसका नाम था बागी और रिबेल फॉर लव। इसमें दक्षिण भारत की अभिनेत्री नागमा मुख्य भूमिका में थी। यह फिल्म बॉक्स ऑफिस पर सफल रही थी और इसे और इसके बाद वर्ष उन्नीस सौ इक्यानवे में इनके लिए सफल वर्ष साबित हुआ, जब इन्होंने लगातार तीन सफल हिट फिल्मों में मुख्य भूमिका निभाई, जिनमें शामिल है। प्रारंभ में ही बॉक्स ऑफिस पर इन फिल्मों का जबरदस्त सफलता के बावजूद उन्नीस सौ बानवे और उन्नीस सौ तिरानवे में रिलीज हुई इनकी तमाम फिल्में सफल रही। उन्नीस सौ छियानवे के बाद दो सफल फिल्मों दी और इनमें से पहली संजय लीला भंसाली की दिशामुक्त शुरुआत और खामोशी द म्यूजिकल थी, जिसे जिसे सह कलाकार के रूप में मनीषा कोइराला, नाना पाटेकर और सीमा विश्वास थी। हालांकि यह फिल्म और यह फिल्म बॉक्स ऑफिस पर सफलता रही और सफलता रही और समीक्षकों द्वारा सराही गई। इनकी अगली सफलता सनी देओल और करिश्मा कपूर के साथ राज कंवर की एक्शन हिट फिल्म जीत से रही थी। उन्नीस सौ संतानवे में इनकी दो फिल्में जुड़वा और औजार रिलीज हुई और पहली वाली फिल्म डेविड धवन के निर्देशक वाली एक हास्य फिल्म थी, जिसमें जन्म के समय बिछुड़ जाने के कारण दोहरी भूमिका निभाई। सूरज आर बड़जात्या के द्वारा निर्देशित दूसरी फिल्म सहयोग करने में रोमांस फिल्म हम आपके हैं कौन में सहायक कलाकार की भूमिका निभाई और सुपरस्टार अभिनेत्री माधुरी दीक्षित के साथ खान ने दो हज़ार खान ने उन्नीस सौ चौदह में चौरानवे में अपनी पहली सफलता का इतिहास पुनः दोहराया।
बात करें दोस्तों सुपरस्टार अभिनेत्री अनुष्का शर्मा एक मॉडल और बॉलीवुड फिल्मों की उद्योग बॉलीवुड फिल्मों उद्योग की एक अभिनेत्री है। इन्होंने अपनी अभिनय सफर 2008 में आई प्रसिद्ध हुई फिल्म हिंदी फिल्म रब ने बना दी जोड़ी के साथ शुरुआत की थी, जो कि आदित्य चोपड़ा बनाई गई थी। और उसके बाद उन्होंने अपनी सुरती और कक्कड़ द्वारा कक्कड़ द्वारा बनाई गई फिल्म बैंड बाजा बारात 2010 के लिए काफ़ी सराहा गया था। दोनों ही फिल्म ने इन्हें फिल्मफेयर पुरस्कारों में सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का नामांकन दिलाया और सुपरस्टार अभिनेत्री अनुष्का शर्मा ने 11 दिसंबर 2017 को प्रसिद्ध खिलाड़ी क्रिकेटर खिलाड़ी विराट कोहली से शादी की थी। वैसे ही दोस्तों बात करें इनकी करियर की शुरुआत, इनकी फिल्मी करियर की शुरुआत अनुष्का शर्मा ने अनुष्का शर्मा ने 2010 में 2010 में अनुष्का शर्मा ने यश राज फिल्म के साथ अपनी तीन फिल्मों का सौदा बैंड बाजा बारात के साथ बैंड बाजा बारात के साथ पूजा पूरा किया और जिसे मनीषा शर्मा ने बनाया था और रणबीर कप रणवीर सिंह इसमें प्रमुख भूमिका में थे और फिल्म को अच्छी समीक्षाएँ मिली और फिल्म सफल रही। अनुष्का शर्मा के अभिनय भी अभिनय की भी तारीफ हुई थी। यह अक्सर नोट किए गए और ये फिल्म अनुष्का के लिए करियर के लिए प्रमुख रही थी क्योंकि इसने क्योंकि इसने उनके काफ़ी पहचान दिलाई थी। सितंबर 2013 में अनुष्का शर्मा ने एक फिल्म शो में रैप पर हिस्सा लिया और दिवंगत फिल्म निर्माता यश चोपड़ा की याद और आयोजित किया था। उन्होंने का उन्होंने कोलकाता में आयोजित उन्होंने वाले और 2015 में इंजीनियर प्रीमियर गीत के लीग के लिए उद्घाटन समारोह में भाग लिया था। बात करें दोस्तों सुपरस्टार अभिनेता रणदीप हुड्डा। रणदीप हुड्डा ये एक भारतीय अभिनेता है जो हिंदी फिल्मों में नजर आते हैं। विद्यार्थी जीवन में ही रणदीप हुड्डा ने अभिनय क्षेत्र में कदम रखा और मेलबर्न ऑस्ट्रेलिया में अपनी शिक्षा पूरी करके हुड्डा भारत वापस आ गए। मॉडल तथा रंगमंच अभिनेता तौर पर कार्य करने लगे और हुड्डा ने अपनी बॉलीवुड करियर की शुरुआत 2001 में मीर नायर की मानसून में अभिनय किया था।
फ़िल्म से फ़िल्म से की और हालाँकि फ़िल्म में उनके अपने अच्छे काम के पश्चात भी इन्होंने अगली परियोजना के लिए चार वर्ष तक परीक्षा की और 2005 में रिलीज़ हुई राम गोपाल वर्मा की फ़िल्म डी में अपने किरदार के लिए हुड्डा को आलोचकों की प्रशंसा प्राप्त की। डी के बाद हुड्डा ने कई सफल परियोजना के कार्य कार्य किया और अगली सफलता इन्होंने मिलन लुथारिया की कई 2010 की film once upon a time a time in Mumbai में से की और जो इनके कैरियर का निर्माण बिंदु रहा और इसके पश्चात से ही साहिब बीबी और का किरदार निभाया है, जबकि अनुष्का शर्मा आरफा अली खान का किरदार निभाया है। वैसे ही रणदीप हुड्डा फतेह सिंह सुल्तान का कोच का किरदार निभाया है। बात करें दोस्तों फ़िल्म की कहानी के बारे में थोड़ा सा दोस्तों, सुल्तान मूवी का कहानी सुल्तान अली खान सलमान खान एक माध्यम में युवा का पूर्व पहलवान था जो हरियाणा के एक छोटे से शहर में रहता था। आकाश ओबराय अमित साध एक प्रोटेक डाउन एक प्रोटेक डाउन लीग का मालिक रहता है और वह इसे बहुत और इसे बहुत प्रसिद्ध करने के लिए एक भारतीय पहलवान को रखना चाहता है। इसके लिए वह सुल्तान से बात करता है, लेकिन सुल्तान लेकिन सुल्तान साफ साफ मना कर देता है। आकाश आकाश अब उसके पहलवानी छोड़ने के कारण जानने के लिए उसके दोस्त गोविंद अंत शर्मा से बात करता है। उसके बाद गोविंद उसके बाद गोविंद उसे आठ साल पहले की कहानी बताता है जब सुल्तान को आरफा अनुष्का शर्मा से प्यार हो जाता है, लेकिन आरफा उसे मना कर देती है और सुल्तान इसके बाद कई महीने तक बहुत मेहनत करता है और पहलवानी के पहलवानी के एक मुकाबले में हिस्सा लेता है और इस मुकाबले को जीतने के बाद जल्द ही आरफा और उसकी शादी हो जाती है और वो राष्ट्रीय स्तर पर राष्ट्रीय स्तर का पहलवान बन जाता है। यह सब यह कुछ समय बाद आरफा माँ बनने वाली होती है तो और पहलवानी छोड़ देती है।
जिस दिन उसका बच्चा होने वाला होता है उसी दिन वह और मुकाबले में जीत जाता है और जब वापस आता है तो वो पता चलता है कि उसका बच्चा खून उसका बच्चा खून की कमी से का खून की कमी के कारण से मर गया है और उसका खून वो होता है और जो सुल्तान का भी होता है, लेकिन उसके नहीं रहने के कारण कोई और खून देने वाला भी नहीं मिलता। इस कारण आरफा उसे ही इस कारण आरफा उसे ही उस बच्चे के मरने का कारण सोचती है। इसके बाद सुल्तान अकेला वहां रक्त बैंक बनाने के लिए पैसा जमा करने लगता है। इस बात का पता चलते ही आकाश सुल्तान को बोलता है कि यदि वह लीग में हिस्सा ले लेता है तो उसके उसे उसका सपना पूरा करने के लिए पूरे पैसे मिल जाएंगे। सुल्तान मान जाता है और उसके साथ और उसके साथ दिल्ली चले जाता है, लेकिन तब उस तब तक उसका शरीर बेढंगा और मोटा रहता है और इसी कारण वह उसे फतेह सिंह फतेह सिंह Randeep Hooda के पास छोड़ देता है, जहां वह कुछ सप्ताह के लिए अभ्यास करता है और पूरी तरह से पूरी तरह से सेहतमंद सेहतमंद होने के बाद पहले ही मुकाबले में सुल्तान जीत जाता है, लेकिन सेमीफाइनल में उसे बहुत बुरी तरह से चोट लग जाती है और वह अस्पताल में भर्ती हो जाता है। डॉक्टर आकाश को कहते हैं कि जब तक वह पूरी तरह से ठीक न हो जाता तो उन्हें लड़ाई नहीं लड़नी चाहिए। इसके बाद आरफा अस्पताल में आ जाती है और उसे इस काम को पूरा करने के लिए बोलती है। सुल्तान दर्द के बाद भी इस प्रतियोगिता को जीत जाता है और सुल्तान और आरफा फिर से एक हो जाते हैं। इसके बाद सुल्तान अपने इनाम के पैसे से एक ब्लड बैंक बनाना बनाता है और इसे कुछ वर्षों के बाद आरफा एक बच्ची को जन्म देती है। फिल्म का संगीत सुल्तान मूवी के संगीत की रचना विशाल शेखर द्वारा किया गया है और जबकि बोल बोल ईश्वर दी कामिल के है और गाने का एल्बम 31 मई 2016 को प्रदर्शित किया गया था।
फिल्म में सुपरस्टार सलमान खान सुपरस्टार सलमान खान ने काफ़ी ज़बरदस्त भूमिका निभाई है और सुपरस्टार सलमान खान अनुष्का शर्मा की जोड़ी ये सुल्तान मूवी में काफ़ी ज़बरदस्त दिख रही थी, जो फैंस ने काफ़ी अच्छा किया था। सुपरस्टार सलमान खान ने अपने अभिनय की शुरुआत उन्नीस सौ अट्ठासी में आई फिल्म बीवी हो तो ऐसी से की थी, जहां उन्होंने सहायक कलाकार की भूमिका निभाई थी। बॉलीवुड फिल्म में उनकी पहली प्रमुख भूमिका सूरज आर बड़जात्या की रोमांस फिल्म मैंने प्यार किया उन्नीस सौ नवासी में थी और यह फिल्म भारत में भारत की सर्वाधिक कमाई करने वाली फिल्मों में से एक बन गई। इस फिल्म के लिए उन्हें फिल्मफेयर का सर्वश्रेष्ठ नए अभिनेता का पुरस्कार मिला। वह फिल्मफेयर सर्वश्रेष्ठ अभिनेता के लिए अभिनेता के लिए नामांकन भी प्राप्त किया था। उन्नीस सौ नब्बे में आई फिल्म खान की केवल एक ही फिल्म रिलीज की गई थी, जिसका नाम था बागी और रिबेल फॉर लव। इसमें दक्षिण भारत की अभिनेत्री नागमा मुख्य भूमिका में थी। यह फिल्म बॉक्स ऑफिस पर सफल रही थी और इसे और इसके बाद वर्ष उन्नीस सौ इक्यानवे में इनके लिए सफल वर्ष साबित हुआ, जब इन्होंने लगातार तीन सफल हिट फिल्मों में मुख्य भूमिका निभाई, जिनमें शामिल है। प्रारंभ में ही बॉक्स ऑफिस पर इन फिल्मों का जबरदस्त सफलता के बावजूद उन्नीस सौ बानवे और उन्नीस सौ तिरानवे में रिलीज हुई इनकी तमाम फिल्में सफल रही। उन्नीस सौ छियानवे के बाद दो सफल फिल्मों दी और इनमें से पहली संजय लीला भंसाली की दिशामुक्त शुरुआत और खामोशी द म्यूजिकल थी, जिसे जिसे सह कलाकार के रूप में मनीषा कोइराला, नाना पाटेकर और सीमा विश्वास थी। हालांकि यह फिल्म और यह फिल्म बॉक्स ऑफिस पर सफलता रही और सफलता रही और समीक्षकों द्वारा सराही गई। इनकी अगली सफलता सनी देओल और करिश्मा कपूर के साथ राज कंवर की एक्शन हिट फिल्म जीत से रही थी। उन्नीस सौ संतानवे में इनकी दो फिल्में जुड़वा और औजार रिलीज हुई और पहली वाली फिल्म डेविड धवन के निर्देशक वाली एक हास्य फिल्म थी, जिसमें जन्म के समय बिछुड़ जाने के कारण दोहरी भूमिका निभाई। सूरज आर बड़जात्या के द्वारा निर्देशित दूसरी फिल्म सहयोग करने में रोमांस फिल्म हम आपके हैं कौन में सहायक कलाकार की भूमिका निभाई और सुपरस्टार अभिनेत्री माधुरी दीक्षित के साथ खान ने दो हज़ार खान ने उन्नीस सौ चौदह में चौरानवे में अपनी पहली सफलता का इतिहास पुनः दोहराया।
बात करें दोस्तों सुपरस्टार अभिनेत्री अनुष्का शर्मा एक मॉडल और बॉलीवुड फिल्मों की उद्योग बॉलीवुड फिल्मों उद्योग की एक अभिनेत्री है। इन्होंने अपनी अभिनय सफर 2008 में आई प्रसिद्ध हुई फिल्म हिंदी फिल्म रब ने बना दी जोड़ी के साथ शुरुआत की थी, जो कि आदित्य चोपड़ा बनाई गई थी। और उसके बाद उन्होंने अपनी सुरती और कक्कड़ द्वारा कक्कड़ द्वारा बनाई गई फिल्म बैंड बाजा बारात 2010 के लिए काफ़ी सराहा गया था। दोनों ही फिल्म ने इन्हें फिल्मफेयर पुरस्कारों में सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का नामांकन दिलाया और सुपरस्टार अभिनेत्री अनुष्का शर्मा ने 11 दिसंबर 2017 को प्रसिद्ध खिलाड़ी क्रिकेटर खिलाड़ी विराट कोहली से शादी की थी। वैसे ही दोस्तों बात करें इनकी करियर की शुरुआत, इनकी फिल्मी करियर की शुरुआत अनुष्का शर्मा ने अनुष्का शर्मा ने 2010 में 2010 में अनुष्का शर्मा ने यश राज फिल्म के साथ अपनी तीन फिल्मों का सौदा बैंड बाजा बारात के साथ बैंड बाजा बारात के साथ पूजा पूरा किया और जिसे मनीषा शर्मा ने बनाया था और रणबीर कप रणवीर सिंह इसमें प्रमुख भूमिका में थे और फिल्म को अच्छी समीक्षा मिली और फिल्म सफल रही। अनुष्का शर्मा के अभिनय भी अभिनय की भी तारीफ हुई थी। यह अक्सर नोट किए गए और ये फिल्म अनुष्का के लिए करियर के लिए प्रमुख रही थी क्योंकि इसने क्योंकि इसने उनके काफ़ी पहचान दिलाई थी। सितंबर 2013 में अनुष्का शर्मा ने एक फिल्म शो में रैप पर हिस्सा लिया और दिवंगत फिल्म निर्माता यश चोपड़ा की याद और आयोजित किया था। उन्होंने का उन्होंने कोलकाता में आयोजित उन्होंने वाले और 2015 में इंजीनियर प्रीमियर गीत के लीग के लिए उद्घाटन समारोह में भाग लिया था। बात करें दोस्तों सुपरस्टार अभिनेता रणदीप हुड्डा। रणदीप हुड्डा ये एक भारतीय अभिनेता है जो हिंदी फिल्मों में नजर आते हैं। विद्यार्थी जीवन में ही रणदीप हुड्डा ने अभिनय क्षेत्र में कदम रखा और मेलबर्न ऑस्ट्रेलियन में अपनी शिक्षा पूरी करके हुड्डा भारत वापस आ गए। मॉडल तथा रंगमंच अभिनेता तौर पर कार्य करने लगे और हुड्डा ने अपनी बॉलीवुड करियर की शुरुआत 2001 में मीर नायर की मानसून में अभिनय किया था।
फ़िल्म से फ़िल्म से की और हालाँकि फ़िल्म में उनके अपने अच्छे काम के पश्चात भी इन्होंने अगली परियोजना के लिए चार वर्ष तक परीक्षा की और 2005 में रिलीज़ हुई राम गोपाल वर्मा की फ़िल्म डी में अपने किरदार के लिए हुड्डा को आलोचकों की प्रशंसा प्राप्त की। डी के बाद हुड्डा ने कई सफल पहले की कहानी बताता है जब सुल्तान को आरफा अनुष्का शर्मा से प्यार हो जाता है, लेकिन आरफा उसे मना कर देती है और सुल्तान इसके बाद कई महीने तक बहुत मेहनत करता है और पहलवानी के पहलवानी के एक मुकाबले में हिस्सा लेता है और इस मुकाबले को जीतने के बाद जल्द ही आरफा और उसकी शादी हो जाती है और वो राष्ट्रीय स्तर पर, राष्ट्रीय स्तर का पहलवान बन जाता है।
साल
यह सब, यह कुछ समय बाद आरफा माँ बनने वाली होती है तो और पहलवानी छोड़ देती है। जिस दिन उसका बच्चा होने वाला होता है उसी दिन वह और मुकाबले में जीत जाता है और जब वापस आता है तो वो पता चलता है कि उसका बच्चा खून उसका बच्चा खून की कमी से का खून की कमी के कारण से मर गया है और उसका खून वो होता है और जो सुल्तान का भी होता है, लेकिन उसके नहीं रहने के कारण कोई और खून देने वाला भी नहीं मिलता। इस कारण आरफा उसे ही इस कारण आरफा उसे ही उस बच्चे के मरने का कारण सोचती है। इसके बाद सुल्तान अकेला वहां रक्त बैंक बनाने के लिए पैसा जमा करने लगता है। इस बात का पता चलते ही आकाश सुल्तान को बोलता है कि यदि वह लीग में हिस्सा ले लेता है तो उसके उसे उसका सपना पूरा करने के लिए पूरे पैसे मिल जाएंगे। सुल्तान मान जाता है और उसके साथ और उसके साथ दिल्ली चले जाता है, लेकिन तब उस तब तक उसका शरीर बेढंगा और मोटा रहता है और इसी कारण वह उसे फतेह सिंह फतेह सिंह Randeep Hooda के पास छोड़ देता है, जहां वह कुछ सप्ताह के लिए अभ्यास करता है और पूरी तरह से पूरी तरह से सहमतन सहमतन होने के बाद पहले ही मुकाबले में सुल्तान जीत जाता है, लेकिन सेमीफाइनल में उसे बहुत बुरी तरह से चोट लग जाती है और वह अस्पताल में भर्ती हो जाता है।
डॉक्टर आकाश को कहते हैं कि जब तक वह पूरी तरह से ठीक न हो जाता तो उन्हें लड़ाई नहीं लड़नी चाहिए। इसके बाद आरफा अस्पताल में आ जाती है और उसे इस काम को पूरा करने के लिए बोलती है। सुल्तान दर्द के बाद भी इस प्रतियोगिता को जीत जाता है और सुल्तान और आरफा फिर से एक हो जाते हैं। इसके बाद सुल्तान अपने इनाम के पैसे से एक ब्लड बैंक बनाना, बनाता है और इसे कुछ वर्षों के बाद आरफा एक बच्ची को जन्म देती है। फिल्म का संगीत सुल्तान मूवी के संगीत की रचना विशाल शेखर द्वारा किया गया है और जबकि बोल बोल ईश्वर दी कामिल के है और गाने का एल्बम 31 मई 2016 को प्रदर्शित किया गया था। फिल्म में सुपरस्टार सलमान खान सुपरस्टार सलमान खान ने काफ़ी ज़बरदस्त भूमिका निभाई है और सुपरस्टार सलमान खान अनुष्का शर्मा की जोड़ी ये सुल्तान मूवी में काफ़ी ज़बरदस्त दिख रही थी, जो फैंस ने काफ़ी अच्छा किया था। सुपरस्टार सलमान खान ने अपने अभिनय की शुरुआत उन्नीस सौ अट्ठासी में आई फिल्म बीवी हो तो ऐसी से की थी, जहां उन्होंने सहायक कलाकार की भूमिका निभाई थी। बॉलीवुड फिल्म में उनकी पहली प्रमुख भूमिका सूरज आर बड़जात्या की रोमांस फिल्म मैंने प्यार किया उन्नीस सौ नवासी में थी और यह फिल्म भारत में भारत की सर्वाधिक कमाई करने वाली फिल्मों में से एक बन गई। इस फिल्म के लिए उन्हें फिल्मफेयर का सर्वश्रेष्ठ नए अभिनेता का पुरस्कार मिला। वह फिल्मफेयर सर्वश्रेष्ठ अभिनेता के लिए अभिनेता के लिए नामांकन भी प्राप्त किया था। उन्नीस सौ नब्बे में आई फिल्म खान की केवल एक ही फिल्म रिलीज की गई थी, जिसका नाम था बागी और रिबेल फॉर लव। इसमें दक्षिण भारत की अभिनेत्री नागमा मुख्य भूमिका में थी। यह फिल्म बॉक्स ऑफिस पर सफल रही थी और इसे और इसके बाद वर्ष उन्नीस सौ इक्यानवे में इनके लिए सफल वर्ष साबित हुआ, जब इन्होंने लगातार तीन सफल हिट फिल्मों में मुख्य भूमिका निभाई, जिनमें शामिल है प्रारंभ में ही बॉक्स ऑफिस पर इन फिल्मों का जबरदस्त सफलता के बावजूद उन्नीस सौ बानवे और उन्नीस सौ तिरानवे में रिलीज हुई इनकी तमाम फिल्में सफल रही। उन्नीस सौ छियानवे के बाद दो सफल फिल्मों दी और इनमें से पहली संजय लीला भंसाली की दिशामुक्त शुरुआत और खामोशी द म्यूजिकल थी, जिसे जिसे सह कलाकार के रूप में मनीषा कोइराला, नाना पाटेकर और सीमा विश्वास थी। हालांकि यह फिल्म और यह फिल्म बॉक्स ऑफिस पर सफलता रही और सफलता रही और समीक्षकों द्वारा सराही गई।
इनकी अगली सफलता सनी देओल और करिश्मा कपूर के साथ राज कंवर की एक्शन हिट फिल्म जीत से रही थी। उन्नीस सौ संतानवे में इनकी दो फिल्में जुड़वा और औजार रिलीज हुई और पहली वाली फिल्म डेविड धवन के निर्देशक वाली एक हास्य फिल्म थी, जिसमें जन्म के समय बिछुड़ जाने के कारण दोहरी भूमिका निभाई। सूरज आर बड़जात्या के द्वारा निर्देशित दूसरी फिल्म सहयोग करने में रोमांस फिल्म हम आपके हैं कौन में सहायक कलाकार की भूमिका निभाई और सुपरस्टार अभिनेत्री माधुरी दीक्षित के साथ खान ने 2000 खान ने उन्नीस सौ चौदह में चौरानवे में अपनी पहली सफलता का इतिहास पुनः दोहराया। बात करें दोस्तों सुपरस्टार अभिनेत्री अनुष्का शर्मा एक मॉडल और बॉलीवुड फिल्मों की उद्योग बॉलीवुड फिल्मों उद्योग की एक अभिनेत्री है। इन्होंने अपनी अभिनय सफर 2008 में आई प्रसिद्ध हुई फिल्म हिंदी फिल्म रब ने बना दी जोड़ी के साथ शुरुआत की थी, जो कि आदित्य चोपड़ा बनाई गई थी और उसके बाद उन्होंने अपनी सुरती और कक्कड़ द्वारा कक्कड़ द्वारा बनाई गई फिल्म बैंड बाजा बारात 2010 के लिए काफ़ी सराहा गया था। दोनों ही फिल्म ने इन्हें फिल्मफेयर पुरस्कारों में सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का नामांकन दिलाया और सुपरस्टार अभिनेत्री अनुष्का शर्मा ने 11 दिसंबर 2017 को प्रसिद्ध खिलाड़ी क्रिकेटर खिलाड़ी विराट कोहली से शादी की थी। वैसे ही दोस्तों बात करें इनकी करियर की शुरुआत, इनकी फिल्मी करियर की शुरुआत अनुष्का शर्मा ने अनुष्का शर्मा ने 2010 में 2010 में अनुष्का शर्मा ने यश राज फिल्म के साथ अपनी तीन फिल्मों का सौदा, जहां उन्होंने सहायक कलाकार की भूमिका निभाई थी। बॉलीवुड फिल्म में उनकी पहली प्रमुख भूमिका सूरज आर बड़जात्या की रोमांस फिल्म मैंने प्यार किया उन्नीस सौ नवासी में थी और यह फिल्म भारत में भारत की सर्वाधिक कमाई करने वाली फिल्मों में से एक बन गई। इस फिल्म के लिए उन्हें फिल्मफेयर का सर्वश्रेष्ठ नए अभिनेता का पुरस्कार मिला। वह फिल्मफेयर सर्वश्रेष्ठ अभिनेता के लिए अभिनेता के लिए नामांकन भी प्राप्त किया था। उन्नीस सौ नब्बे में आई फिल्म खान की केवल एक ही फिल्म रिलीज की गई थी, जिसका नाम था बागी और रिबेल फॉर लव। इसमें दक्षिण भारत की अभिनेत्री नागमा मुख्य भूमिका में थी। यह फिल्म बॉक्स ऑफिस पर सफल रही थी और इसे और इसके बाद वर्ष उन्नीस सौ इक्यानवे में इनके लिए सफल वर्ष साबित हुआ, जब इन्होंने लगातार तीन सफल हिट फिल्मों में मुख्य भूमिका निभाई, जिनमें शामिल है प्रारंभ में ही बॉक्स ऑफिस पर इन फिल्मों का जबरदस्त सफलता के बावजूद उन्नीस सौ बानवे और उन्नीस सौ तिरानवे में रिलीज हुई इनकी तमाम फिल्में सफल रही। उन्नीस सौ छियानवे के बाद दो सफल फिल्मों दी और इनमें से पहली संजय लीला भंसाली की दिशामुक्त शुरुआत और खामोशी द म्यूजिकल थी, जिसे जिसे सह कलाकार के रूप में मनीषा कोइराला, नाना पाटेकर और सीमा विश्वास थी। हालांकि यह फिल्म और यह फिल्म बॉक्स ऑफिस पर सफलता रही और सफलता रही और समीक्षकों द्वारा सराही गई। इनकी अगली सफलता सनी देओल और करिश्मा कपूर के साथ राज कंवर की एक्शन हिट फिल्म जीत से रही थी। उन्नीस सौ संतानवे में इनकी दो फिल्में जुड़वा और औजार रिलीज हुई और पहली वाली फिल्म डेविड धवन के निर्देशक वाली एक हास्य फिल्म थी, जिसमें जन्म के समय बिछुड़ जाने के कारण दोहरी भूमिका निभाई। सूरज आर बड़जात्या के द्वारा निर्देशित दूसरी फिल्म सहयोग करने में रोमांस फिल्म हम आपके हैं कौन में सहायक कलाकार की भूमिका निभाई और सुपरस्टार अभिनेत्री माधुरी दीक्षित के साथ खान ने दो हज़ार खान ने उन्नीस सौ चौदह में चौरानवे में अपनी पहली सफलता का इतिहास पुनः दोहराया। बात करें दोस्तों सुपरस्टार अभिनेत्री अनुष्का शर्मा एक मॉडल और बॉलीवुड फिल्मों की उद्योग बॉलीवुड फिल्मों उद्योग की एक अभिनेत्री है। इन्होंने अपनी अभिनय सफर 2008 में आई प्रसिद्ध हुई फिल्म हिंदी फिल्म रब ने बना दी जोड़ी के साथ शुरुआत की थी, जो कि आदित्य चोपड़ा बनाई गई थी और उसके बाद उन्होंने अपनी सुरती और कक्कड़ द्वारा कक्कड़ द्वारा बनाई गई फिल्म बैंड बाजा बारात 2010 के लिए काफ़ी सराहा गया था। दोनों ही फिल्म ने इन्हें फिल्मफेयर पुरस्कारों में सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का नामांकन दिलाया और सुपरस्टार अभिनेत्री अनुष्का शर्मा ने 11 दिसंबर 2017 को प्रसिद्ध खिलाड़ी क्रिकेटर खिलाड़ी विराट कोहली से शादी की थी। वैसे ही दोस्तों बात करें इनकी करियर की शुरुआत, इनकी फिल्मी करियर की शुरुआत अनुष्का शर्मा ने अनुष्का शर्मा ने 2010 में 2010 में अनुष्का शर्मा ने यश राज फिल्म के साथ अपनी तीन फ़िल्मों का सौदा बैंड बाजा बारात के साथ, बैंड बाजा बारात के साथ पूजा पूरा किया और जिसे मनीषा शर्मा ने बनाया था। और रणबीर कप रणवीर सिंह इसमें प्रमुख भूमिका में थे और फ़िल्म को अच्छी समीक्षकों मिली और फ़िल्म सफल रही। अनुष्का शर्मा के अभिनय भी, अभिनय की भी तारीफ़ हुई थी। यह अक्सर नोट किए गए और ये फ़िल्म अनुष्का के लिए करियर के लिए प्रमुख रही थी, क्योंकि इसने क्योंकि इसने उनके काफ़ी पहचान दिलाई थी। सितंबर 2013 में अनुष्का शर्मा ने एक फ़िल्म शो में रैप पर हिस्सा लिया और दिवंगत फ़िल्म निर्माता यश चोपड़ा की याद और आयोजित किया था। उन्होंने का उन्होंने कोलकाता में आयोजित उन्होंने वाले और 2015 में इंजीनियर प्रीमियर गीत के लीग के लिए उद्घाटन समारोह में भाग लिया था। बात करें दोस्तों सुपरस्टार अभिनेता रणदीप हुड्डा। रणदीप हुड्डा ये एक भारतीय अभिनेता है जो हिंदी फ़िल्मों में नज़र आते हैं। विद्यार्थी जीवन में ही रणदीप हुड्डा ने अभिनय क्षेत्र में कदम रखा और मेलबर्न ऑस्ट्रेलियन में अपनी शिक्षा पूरी करके हुड्डा भारत वापस आ गए। मॉडल तथा रंगमंच अभिनेता तौर पर कार्य करने लगे और हुड्डा ने अपनी बॉलीवुड करियर की शुरुआत 2001 में मीर नायर की मानसून में अभिनय किया था। फ़िल्म से फ़िल्म से की और हालाँकि फ़िल्म में उनके अपने अच्छे काम के पश्चात भी इन्होंने अगली परियोजना के लिए चार वर्ष तक परीक्षा की और 2005 में रिलीज़ हुई राम गोपाल वर्मा की फ़िल्म डी में अपने किरदार के लिए हुड्डा को आलोचकों की प्रशंसा प्राप्त की। डी के बाद हुड्डा ने कई सफल परियोजना के कार्य कार्य किया और अगली सफलता इन्होंने मिलन लुथारिया की कई 2010 की film once upon a time a time in Mumbai में से की और जो इनके करियर का निर्माण बिंदु रहा और इसके पश्चात से ही और अनुष्का शर्मा है, जबकि सहायक भूमि सहायक भूमिका में रणदीप हुड्डा जैसे और बड़े स्टार भी दिखाई देंगे।
सलमान खान।
फिल्म का संपादक रमेश्वर भगत द्वारा किया गया था और सुल्तान मूवी का और सुल्तान मूवी का यश राज फिल्म द्वारा स्टूडियो द्वारा बनाई गई थी। और दोस्तों बात करें सुल्तान मूवी को हिंदी भाषा में बनाया गया था और इंडिया में रिलीज किया गया था। बात करें दोस्तों इस फिल्म की budget in box office collection के बारे में। इस फिल्म को बनाने में बजट 140 करोड़ के आसपास बजट लगी थी और इस फिल्म ने कुल कारोबार यानी वर्ल्ड वाइड कलेक्शन छः सौ तेईस पॉइंट तैंतीस करोड़ का कलेक्शन किया था। ये फिल्म कमाई के मामले में काफ़ी अच्छा प्रदर्शन किया था और ये फिल्म ब्लॉकबस्टर साबित हुई थी। बात करें दोस्तों सुपरस्टार दबंग खान यानी सलमान खान सर की फिल्म की कहानी के थोड़ा सा बारे में। इस फिल्म में सुपरस्टार सलमान खान सुल्तान अली खान का किरदार निभाया है, जबकि अनुष्का शर्मा आरफा अली खान का किरदार निभाया है। वैसे ही रणदीप हुड्डा फतेह सिंह सुल्तान का कोच का किरदार निभाया है। बात करें दोस्तों फिल्म की कहानी के बारे में थोड़ा सा दोस्तों सुल्तान मूवी का कहानी सुल्तान अली खान सलमान खान एक माध्यम में युवा का पूर्व पहलवान था जो हरियाणा के एक छोटे से शहर में रहता था। आकाश ओबराय अमित साध एक प्रो टेक डाउन एक प्रो टेक डाउन लीग का मालिक रहता है और वह इसे बहुत और इसे बहुत प्रसिद्ध करने के लिए एक भारतीय पहलवान को रखना चाहता है। इसके लिए वह सुल्तान से बात करता है, लेकिन सुल्तान लेकिन सुल्तान साफ साफ मना कर देता है। आकाश आकाश अब उसके पहलवानी छोड़ने के कारण जानने के लिए उसके दोस्त गोविंद अंत शर्मा से बात करता है। उसके बाद गोविंद उसके बाद गोविंद उसे आठ साल पहले की कहानी बताता है जब सुल्तान को आरफा अनुष्का शर्मा से प्यार हो जाता है, लेकिन आरफा उसे मना कर देती है और सुल्तान इसके बाद कई महीने तक बहुत मेहनत करता है और पहलवानी के पहलवानी के एक मुकाबले में हिस्सा लेता है और इस मुकाबले को जीतने के बाद जल्द ही आरफा और उसकी शादी हो जाती है और वो राष्ट्रीय स्तर पर राष्ट्रीय स्तर का पहलवान बन जाता है। यह सब यह कुछ समय बाद आरफा माँ बनने वाली होती है तो और पहलवानी छोड़ देती है।
जिस दिन उसका बच्चा होने वाला होता है, उसी दिन वह और मुकाबले में जीत जाता है। और जब वापस आता है तो वो पता चलता है कि उसका बच्चा खून, उसका बच्चा खून की कमी से का, खून की कमी के कारण से मर गया है और उसका खून वो होता है और जो सुल्तान का भी होता है। लेकिन उसके नहीं रहने के कारण कोई और खून देने वाला भी नहीं मिलता। इस कारण आरफा उसे ही, इस कारण आरफा उसे ही उस बच्चे के मरने का कारण सोचती है। इसके बाद सुल्तान अकेला वहाँ रक्त बैंक बनाने के लिए पैसा जमा करने लगता है। इस बात का पता चलते ही आकाश सुल्तान को बोलता है कि यदि वह लीग में हिस्सा ले लेता है तो उसके, उसे उसका सपना पूरा करने के लिए पूरे पैसे मिल जाएंगे। सुल्तान मान जाता है और उसके साथ, और उसके साथ दिल्ली चले जाता है। लेकिन तब उस, तब तक उसका शरीर बेढंगा और मोटा रहता है और इसी कारण वह उसे फतेह सिंह, फतेह सिंह Randeep Hooda के पास छोड़ देता है, जहां वह कुछ सप्ताह के लिए अभ्यास करता है और पूरी तरह से, पूरी तरह से सेहतमंद, सेहतमंद होने के बाद पहले ही मुकाबले में सुल्तान जीत जाता है। लेकिन सेमीफाइनल में उसे बहुत बुरी तरह से चोट लग जाती है और वह अस्पताल में भर्ती हो जाता है। डॉक्टर आकाश को कहते हैं कि जब तक वह पूरी तरह से ठीक न हो जाता तो उन्हें लड़ाई नहीं लड़नी चाहिए। इसके बाद आरफा अस्पताल में आ जाती है और उसे इस काम को पूरा करने के लिए बोलती है। सुल्तान दर्द के बाद भी इस प्रतियोगिता को जीत जाता है और सुल्तान और आरफा फिर से एक हो जाते हैं। इसके बाद सुल्तान अपने इनाम के पैसे से एक ब्लड बैंक बनाना, बनाता है और इसे कुछ वर्षों के बाद आरफा एक बच्ची को जन्म देती है। फिल्म का संगीत सुल्तान मूवी के संगीत की रचना विशाल शेखर द्वारा किया गया है और जबकि बोल बोल ईश्वरदी कामिल के है और गाने का एल्बम 31 मई 2016 को प्रदर्शित किया गया था।
फिल्म में सुपरस्टार सलमान खान सुपरस्टार सलमान खान ने काफ़ी ज़बरदस्त भूमिका निभाई है और सुपरस्टार सलमान खान अनुष्का शर्मा की जोड़ी ये सुल्तान मूवी में काफ़ी ज़बरदस्त दिख रही थी, जो फैंस ने काफ़ी अच्छा किया था। सुपरस्टार सलमान खान ने अपने अभिनय की शुरुआत उन्नीस सौ अट्ठासी में आई फिल्म बीवी हो तो ऐसी से की थी, जहां उन्होंने सहायक कलाकार की भूमिका निभाई थी। बॉलीवुड फिल्म में उनकी पहली प्रमुख भूमिका सूरज आर बड़जात्या की रोमांस फिल्म मैंने प्यार किया उन्नीस सौ नवासी में थी और यह फिल्म भारत में भारत की सर्वाधिक कमाई करने वाली फिल्मों में से एक बन गई। इस फिल्म के लिए उन्हें फिल्मफेयर का सर्वश्रेष्ठ नए अभिनेता का पुरस्कार मिला। वह फिल्मफेयर सर्वश्रेष्ठ अभिनेता के लिए अभिनेता के लिए नामांकन भी प्राप्त किया था। उन्नीस सौ नब्बे में आई फिल्म खान की केवल एक ही फिल्म रिलीज की गई थी, जिसका नाम था बागी और रिबेल फॉर लव। इसमें दक्षिण भारत की अभिनेत्री नागमा मुख्य भूमिका में थी। यह फिल्म बॉक्स ऑफिस पर सफल रही थी और इसे और इसके बाद वर्ष उन्नीस सौ इक्यानवे में इनके लिए सफल वर्ष साबित हुआ, जब इन्होंने लगातार तीन सफल हिट फिल्मों में मुख्य भूमिका निभाई, जिनमें शामिल है प्रारंभ में ही बॉक्स ऑफिस पर इन फिल्मों का जबरदस्त सफलता के बावजूद उन्नीस सौ बानवे और उन्नीस सौ तिरानवे में रिलीज हुई इनकी तमाम फिल्में सफल रही। उन्नीस सौ छियानवे के बाद दो सफल फिल्मों दी और इनमें से पहली संजय लीला भंसाली की दिशामुक्त शुरुआत और खामोशी द म्यूजिकल थी, जिसे जिसे सह कलाकार के रूप में मनीषा कोइराला, नाना पाटेकर और सीमा विश्वास थी। हालांकि यह फिल्म और यह फिल्म बॉक्स ऑफिस पर सफलता रही और सफलता रही और समीक्षकों द्वारा सराही गई। इनकी अगली सफलता सनी देओल और करिश्मा कपूर के साथ राज कंवर की एक्शन हिट फिल्म जीत से रही थी। उन्नीस सौ संतानवे में इनकी दो फिल्में जुड़वा और औजार रिलीज हुई और पहली वाली फिल्म डेविड धवन के निर्देशक वाली एक हास्य फिल्म थी, जिसमें जन्म के समय बिछुड़ जाने के कारण दोहरी भूमिका निभाई। सूरज आर बड़जात्या के द्वारा निर्देशित दूसरी फिल्म सहयोग करने में रोमांस फिल्म हम आपके हैं कौन में सहायक कलाकार की भूमिका निभाई और सुपरस्टार अभिनेत्री माधुरी दीक्षित के साथ खान ने दो हज़ार खान ने उन्नीस सौ चौदह में चौरानवे में अपनी पहली सफलता का इतिहास पुनः दोहराया।
बात करें दोस्तों, सुपरस्टार अभिनेत्री अनुष्का शर्मा एक मॉडल और बॉलीवुड फ़िल्मों की उद्योग, बॉलीवुड फ़िल्मों उद्योग की एक अभिनेत्री है। इन्होंने अपनी अभिनय सफ़र 2008 में आई प्रसिद्ध हुई फ़िल्म, हिंदी फ़िल्म रब ने बना दी जोड़ी के साथ शुरुआत की थी, जो कि आदित्य चोपड़ा बनाई गई थी और उसके बाद उन्होंने अपनी सुरती और कक्कड़ द्वारा कक्कड़ द्वारा बनाई गई फ़िल्म बैंड बाजा बारात 2010 के लिए काफ़ी।